नमस्कार, न्यूज पॉइंट लेकर हाजिर हूं मैं राजीव। दोस्तों, हरियाणा में चुनाव प्रचार का शोर आज थम गया है, लेकिन उससे पहले कांग्रेस ने एक ऐसा धमाका किया जिससे BJP की सत्ता वापसी की बची खुची जो उम्मीदें थीं वो भी ध्वस्त हो गई। हरियाणा BJP का एक कद्दावर नेता सुबह से लगातार BJP का प्रचार कर रहा था और शाम होते होते वो Rahul Gandhi के चुनावी मंच पर पहुंच गया। आधिकारिक रूप से कांग्रेस में शामिल हो गए ये साहब। जी हां, आप सही सुन रहे हैं, ऐसा ही हुआ है। तस्वीर आप देख रहे होंगे। हरियाणा के चुनाव में आखिरी ओवर में आखिरी बॉल पर Rahul Gandhi ने आज छक्का मार दिया है और यहां से इस चुनाव को BJP से एक कदम और दूर कर दिया है। दरअसल हरियाणा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और पूर्व सांसद अशोक तंवर आज भाजपा छोड़कर कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। सुबह अशोक तंवर भाजपा का प्रचार कर रहे थे और भाजपा नेताओं को भनक ही नहीं लगी थी कि शाम होते होते अशोक तंवर कांग्रेस के मंच पर दिखेंगे और घर वापसी करेंगे। आपको बता दूं कि अशोक तंवर को BJP ने लोकसभा चुनाव में सिरसा से उम्मीदवार बनाया था। जी हां, BJP में जब अशोक तंवर शामिल हुए उसके बाद पिछले अभी लोकसभा चुनाव 2024 का जो बीता है उसमें सिरसा से BJP ने उम्मीदवार बनाया था और उनके सामने थी कुमारी सैलजा। अशोक तंवर को कुमारी सैलजा ने मात दे दी थी और कुमारी सैलजा जीत कर आई और अभी सांसद हैं। अब हारे और जीते दोनों चेहरे जो हैं वो कांग्रेस में एक साथ हैं। दोनों दलित नेता हैं और BJP के लिए ये बड़ा झटका है। आप देख लीजिए, लगातार कुमारी सैलजा और भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बीच दूरी बनाने बताने की कोशिश भाजपा और भाजपा के सहयोगी मीडिया चैनल्स करते रहे इस चुनाव भर, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया। वैसे BJP को शायद पहले से हरियाणा में होने वाली हार का एहसास हो गया है, इसीलिए मोदी और Amit Shah ने तो पहले ही मैदान छोड़ दिया है, आप देख ही रहे हैं। आपको बता दूं कि इस बार मोदी ने सिर्फ 4 रैलियां हरियाणा में की हैं, जबकि 2014 में 10 रैलियां नरेंद्र मोदी ने की थी और 2019 में 7 रैलियां नरेंद्र मोदी ने की थी हरियाणा चुनाव प्रचार के दौरान। और ये 4 रैलियां आज जो अभी जो उन्होंने की हैं वो भी मंगलवार तक खत्म हो गई हैं। आज कौन सा दिन है? तो आज है बृहस्पतिवार, गुरुवार या थर्सडे जो कह लीजिए, यानी 2 दिन पहले नरेंद्र मोदी मैदान छोड़ चुके हैं, जबकि हरियाणा में चुनाव जो है यानी कि वोटिंग शनिवार को होनी है। मोदी ने 1 अक्टूबर को चौथी और आखिरी रैली की थी हरियाणा में, जबकि Amit Shah ने 29 सितंबर को हरियाणा में अपनी आखिरी 3 रैलियां की। BJP के मंचों से अगर मोदी और Amit Shah ही नदारद दिखें तो मान लेना चाहिए कि हार का ठीकरा दूसरे BJP नेताओं पर इस बार फूटेगा और इसी रणनीति से शायद BJP काम कर रही है या ऐसी रणनीति BJP ने बना ली है ताकि हार का ठीकरा इन दोनों नेताओं पर न फूटे।
वैसे BJP के नेता अब भी जीत का दावा कर रहे हैं, खुद नरेंद्र मोदी का भी यही मानना है, इसीलिए उन्होंने कुछ घंटे पहले ट्वीट किया है। और ट्वीट में उन्होंने क्या लिखा, कई सारे ढेर सारे थ्रेड में ट्वीट है, लेकिन उसके एक दो लाइन आपको पढ़ के बताना चाहता हूं, दिखाना चाहता हूं। नरेंद्र मोदी लिख रहे हैं, मुझे यह पक्का विश्वास है कि हरियाणा के लोग भाजपा को फिर अपना आशीर्वाद देने वाले हैं। हरियाणा के देशभक्त लोग कांग्रेस की विभाजनकारी और नकारात्मक राजनीति को कभी स्वीकार नहीं करेंगे। ये कहना है नरेंद्र मोदी का। वहीं अशोक तंवर के कांग्रेस में शामिल होने पर भाजपा राज्यसभा सांसद और कांग्रेस की पूर्व नेता, अभी कुछ दिनों पहले चुनाव से पहले, लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस से भाजपा में शामिल हो गई थी किरण चौधरी, जिनके बारे में Rahul Gandhi कह रहे थे कि कुछ लोग भाजपा में जाने के बाद नरेंद्र मोदी के पीछे ऐसे बैठते हैं, ये ऐसे बैठने वाली नेता यही हैं, किरण चौधरी जी हैं। तो किरण चौधरी ने भी ट्वीट किया है, उन्होंने जो कहा है देख लीजिए। किरण चौधरी लिख रही हैं कि तो क्या हो गया, भाजपा सरकार बनाएगी और बहुमत से बनाएगी। ये विश्वास है किरण चौधरी को, ये भाजपा का पट्टा लगाने के बाद ये विश्वास उनका बढ़ गया है। अब क्या हो गया है या क्या हो जाएगा ये तो दोस्तों 8 तारीख को पता चल जाएगा, नतीजे बताएंगे। लेकिन BJP नेता की ऐसी प्रतिक्रिया से पता चल रहा है कि BJP के पैरों तले जमीन खिसक रही है और ऐसे में उसे फिर से हिंदुत्व याद आ रहा है। हिंदुत्व की बात मैं यहां इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आज यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने कांग्रेस पर नशे के कारोबार का आरोप लगाते हुए कहा है कि डबल इंजन की सरकार उन महिषासुर, चंड और मुंड के लिए जगत जननी मां भगवती की तरह है जो नशे के व्यापार में लिप्त हैं। ये नशे के कारोबारी जो देश को निगलना चाहते हैं वे आज चंड, मुंड और महिषासुर हैं, ये कह रहे हैं योगी आदित्यनाथ। आप समझ गए होंगे इनकी बातें, तो समझ लीजिए, मुझे तो समझ में नहीं आई। योगी के अलावा हिमंता विश्व शर्मा हैं जो और अनुराग ठाकुर हैं, इन नेताओं ने भी आज दिल्ली में नशे की खेप पकड़ाने पर कांग्रेस को ही घेरा है। आपने सुना होगा, एक खबर सुनी होगी कि लगभग 2 करोड़ से ज़्यादा का एक नशे के सामान, उसमें पता नहीं क्या होता है, मैं तो जानता भी नहीं, कोकीन और क्या क्या कहते हैं वो नाम भी नहीं पता, लेकिन उनमें से कुछ पकड़ाया है और उसमें कांग्रेस नेता का हाथ और नाम बताने की कोशिश की जा रही है। और ऐसे में Rahul Gandhi दूसरी तरफ जब हरियाणा में इसी नशे के कारोबार के खिलाफ अपनी बात रख रहे थे चुनाव के समय, जो प्रचार करने जा रहे थे उस वक्त, कि हरियाणा कैसे नशे की गिरफ्त में आ रहा है और उसमें अदानी पोर्ट पर मादक पदार्थ पकड़ाने का मुद्दा भी Rahul Gandhi ने उठाया था, तो BJP अब इस तरह का उसका जवाब जो है वो देने की कोशिश कर रही है और उसमें कांग्रेस पार्टी को घेर रही है। चलिए, नशे के कारोबार में, और यही चीज़ जो है न सिर्फ हरियाणा बल्कि जब हम लोग जम्मू कश्मीर में थे तो वहां भी ये बात बहुत सुनने में मिली थी। और ये एक नया धंधा और नया बिजनेस युवाओं को बरगलाने, भड़काने और उनको उनकी जिंदगी से ही हाथ धो देने तक के लिए ये एक कारोबार चल रहा है जो नशे का कारोबार है। इसकी गिरफ्त में युवा आ रहे हैं, ये दुखदाई है। इधर ईडी ने भी अपना काम करना शुरू कर दिया है। जी हां, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, उसके बारे में आप बहुत सुन चुके हैं। अरविंद केजरीवाल से लेकर हेमंत सोरेन तक सब ईडी की गिरफ्त में रहे। Rahul Gandhi, सोनिया गांधी भी ईडी की गिरफ्त में नहीं आए, लेकिन पूछताछ इनसे भी हुई। और इधर अब फिर से काम करना ईडी ने शुरू कर दिया है। आपने सुन लिया उधर कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री हेमंत सिद्धारमैया को उनके ऊपर भी ईडी ने कार्रवाई शुरू कर दी, एफआईआर दर्ज कर दी है। और आज हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन से जुड़े हुए मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी ने कांग्रेस नेता और भारतीय टीम के पूर्व कप्तान मोहम्मद अजरुद्दीन को तलब किया है। खैर, कांग्रेस से जुड़े लोगों पर ईडी का चाबुक चलना अब नई बात नहीं है दोस्तों, पहले उदाहरण दे चुका हूं। अब अजहरुद्दीन पर ईडी के सम्मन और राजनीति पर क्या कोई असर पड़ेगा, यह देखना होगा। वैसे इस वक्त सबकी दिलचस्पी हरियाणा चुनाव में है, जो मोदी के प्रचार से दूर रहने और राहुल की यात्रा के कारण और अधिक दिलचस्प हो गया है। इसी चुनाव के दौरान आपने जलेबी की बात भी खूब सुनी होगी। कल हम लोग गए थे उस दुकान के पास से गुजरे, लेकिन हम लोगों ने सोचा कि Rahul Gandhi खा लिए हैं और Priyanka Gandhi के लिए एक डब्बा लेके गए हैं, तो इस पर ज़्यादा अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। फैक्ट्री लगाई जाती है और फैक्ट्री और इस जलेबी के कारोबार पर कैसा क्या कुछ होने जा रहा है, हमारे साथी राकेश पाठक जी का एक वीडियो अभी से थोड़ी देर बाद, घंटे दो घंटे बाद आप देखेंगे इसी चैनल पे, और उसमें जलेबी के कारोबार का जिक्र रहेगा और बहुत अच्छी तरह से रहेगा, उसको आप लोग देखिएगा। जलेबी से दूर अब तो पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग, जो आमतौर पर भाजपा के समर्थक माने जाते हैं, उन्होंने भी भिवानी जिले के तोशाम विधानसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार अनिरुद्ध चौधरी के लिए वोट मांगे। इससे साफ समझ आ रहा है कि हरियाणा में हवा किस दिशा में बह रही है। और भी इस हवा के दिशा को समझना हो तो हमारे एग्जिट पोल को 5 तारीख को शाम 5 बजे से देखना मत भूलिएगा, जहां आप हरियाणा और जम्मू कश्मीर दोनों में क्या कुछ होने जा रहा है उसकी पक्की खबर देखेंगे। शाम 5 बजे नोट कर लीजिए, हरियाणा और जम्मू कश्मीर का एग्जिट पोल 5 तारीख को। खैर, हवा के बहाव को समझने के लिए आइए सबसे पहले सुनते हैं आज की तारीख में Rahul Gandhi ने किस तरह BJP को घेरा है आज, इसको सुन लेते हैं। और उसमें भी अडानी के नशीले पदार्थ और उनका पोर्ट जरा सुनिए।
हजारों किलो हेरोइन जो आपके बच्चों को दिया जाएगा वो अदानी के मुद्रा पोर्ट में पकड़ा जाता है तो नरेंद्र मोदी कोई कार्रवाई नहीं करते, हमारे मीडिया के मित्र कहीं नहीं दिखाते।
अदानी हरियाणा के बच्चों का भविष्य नष्ट कर रहा है, इस प्रदेश का भविष्य नष्ट कर रहा है। हजारों किलो उसके पोर्ट में हेरोइन पकड़ा जाता है, नरेंद्र मोदी चुप रहते हैं, लंबे लंबे भाषण करते हैं, देशभक्ति के भाषण करते हैं, मगर जब उनके मित्र के पोर्ट में हेरोइन पकड़ा जाता है तो कोई कार्रवाई नहीं करते, कोई जेल नहीं जाता, भाषण में नहीं बोलते कि हां मुद्रा पोर्ट में हजारों किलो हेरोइन पकड़ा गया है, मैं कार्रवाई कर रहा हूं, मैं जेल में डाल रहा हूं। यह सच्चाई है।
तो सुन रहे थे आप मुद्रा पोर्ट का जिक्र करते हुए Rahul Gandhi ने एक तीर से दो निशाने साध दिए। यहां एक तरफ A1 की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ यानी अदानी की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी की बात कर रहे हैं और नशे के कारोबार की बात कर रहे हैं, हेरोइन की बात कर रहे हैं। ये भी अभी सुना मैं, पता ही नहीं था हेरोइन और ये बाकी, इसलिए मैं पहले भी कह रहा था कि ये सब नशे का कारोबार क्या है ये BJP के लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं और वो नाम भी उन्हीं को पता है। अब देखिए कि अशोक तंवर कैसे BJP छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए, जरा वो भी देख लेते हैं। मंच पे अशोक तंवर आते हैं, Rahul Gandhi से मिलते हैं। जरा फुल स्क्रीन ले आइए इस पूरी तस्वीर को, और अगर आवाज़ हो, शायद आवाज़ यहाँ पे नहीं है, अगर है तो उसको भी ले आइए। मैं चुप हो जाता हूँ, जरा देखते हैं क्या हो रहा है।
पूर्व सांसद अशोक तंवर जी आज अपने घर में वापस आ गए हैं। आज उनकी घर वापसी हो रही है। Rahul Gandhi जी उनका कांग्रेस परिवार के अंदर स्वागत कर रहे हैं और आज का ऐतिहासिक दिन, महेंद्रगढ़ की ऐतिहासिक धरती इस चीज की गवाह बनी है और ऐतिहासिक जीत आज से आपके यहाँ से हरियाणा के अंदर होगी। कांग्रेस आ रही है, BJP जा रही है।
तो सुन रहे थे आप, यहां पर कांग्रेस आ रही है, BJP जा रही है, अशोक तंवर आते हैं, Rahul Gandhi से मिलते हैं और इस प्रकार कांग्रेस में प्रवेश हो जाता है अशोक तंवर का पुनः प्रवेश। आपको बता दूं कि एक वक्त अशोक तंवर की गिनती Rahul Gandhi के करीबियों में होती थी और हुड्डा से उनकी नाराजगी भी जगजाहिर है, लेकिन पहले शैलजा और हुड्डा को एक मंच पर लाकर, अब अशोक तंवर और हुड्डा को एक साथ लाकर Rahul Gandhi ने BJP का मुंह बंद करा दिया है। BJP अभी दिखा रही है कि उसे इस झटके से कोई असर नहीं पड़ा है, लेकिन क्या इस झटके का दर्द BJP को 8 तारीख के बाद पता चलेगा? आइए इसी की चर्चा करते हैं। बहुत कुछ है आज इस पिटारे में, और उसके साथ साथ ये जो आखिरी वोटिंग से ठीक पहले BJP को, यानी कि आखिरी पारी में आखिरी बॉल पर जो छक्का मारा है Rahul Gandhi ने, इससे कितनी सीटें कांग्रेस की बढ़ गई हैं, ये भी समझेंगे। चलिए, हमारे साथ कुछ वरिष्ठ साथी जुड़े हुए हैं, इन सबसे पहले आपका परिचय करवाता हूं और आगे बढ़ते हैं। देखिए, 5 वरिष्ठ साथी जुड़े हुए हैं हमारे साथ। हमारे साथ अमलेंदु उपाध्याय जी हैं, डॉक्टर राकेश पाठक जी हैं, प्रशांत टंडन जी हैं, प्रोफेसर रविकांत जी हैं, समीर आत्मज मिश्र जी हैं। आप पांचों का स्वागत है, इस्तकबाल है। स्वागत इस्तकबाल आप तमाम दोस्त साथी शुभचिंतक आप सबका जो अब तक जुड़ चुके हैं, जो जुड़ने वाले हैं इस कार्यक्रम में। प्रोफेसर रविकांत जी, इसको क्या कहेंगे? ये आखिरी समय, मंगलवार से गायब है नरेंद्र मोदी जी, उनसे 2 दिन पहले यानी रविवार से गायब हैं, आखिरी पारी खेल के आउट हो गए Amit Shah जी। और अब जिनके हाथ में सब कुछ दिया था वो नेता भी आखिरी समय में आ जाता है कांग्रेस पार्टी के खेमे में। Rahul Gandhi और हुड्डा मंच पे रहते हैं उसी वक्त। ये एक बहुत बड़ा, इसको कैसे देखा जाए और इससे कितनी सीटें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं?
शुक्रिया राजीव जी। देखिए, अशोक तंवर हरियाणा के दलित नेताओं में से बहुत बड़ी हैसियत में और जेएनयू से पढ़ लिख करके आए हैं, तो बेहद समझदार भी हैं और वैचारिक। Rahul Gandhi जी ने जो अभी 2 दिन पहले जिक्र किया था कि बहुत सारे हमारे लोग भी BJP में चले गए हैं और बेचारे मुस्कुरा नहीं पा रहे, वो शायद इशारा अशोक तंवर की तरफ ही था। और अशोक तंवर ने जो घर वापसी की है बिल्कुल आखिरी समय पर, वो दरअसल जो 20% दलित है हरियाणा में, उस पर प्रभाव डालने जा रहे हैं। लगातार भारतीय जनता पार्टी की कोशिश थी कि दलितों को किसी तरीके से भ्रमित रखा जाए, वो वोट BJP में नहीं जाएगा ये उनको मालूम है, लेकिन बीएसपी की तरफ वो चला जाए या एएसपी की तरफ चला जाए, कांग्रेस को ना मिले, इससे BJP राहत महसूस करती। लेकिन कुमारी शैलजा को लेकर के जो पहले पूरा दुष्प्रचार हुआ कि वो नाराज हैं, दलितों का अपमान हो रहा है कांग्रेस पार्टी में, अब आप क्या कहेंगे? ये तो दलितों का सम्मान हो रहा है, Rahul Gandhi के मंच पे हो रहा है। और Rahul Gandhi उस नौजवान दलित नेता को लेकर के आए हैं जो कभी उनका बेहद करीबी हुआ करता था, सारे गिले शिकवे दूर और आज पूरे सम्मान के साथ। तो आखिरी वक्त पर जो मास्टर स्ट्रोक मारा है Rahul Gandhi ने, उन तमाम आरोपों को खत्म कर दिया जो कह रहे थे कि साहब दलितों का सम्मान नहीं हो रहा है कांग्रेस पार्टी में। एक तो ये है, और निश्चित रूप से वो 20% दलित आबादी के लिए एक बड़ा संकेत इसके जरिए जाएगा।
जी।
जहां तक बात नरेंद्र मोदी और Amit Shah की है कि 2 दिन आखिरी के चुनाव से गायब, चुनाव प्रचार से गायब, पिछले 10 साल के इतिहास में, बल्कि और 11 साल के इतिहास में हम में से किसी को ये याद नहीं होगा कि नरेंद्र मोदी ने चुनाव प्रचार के आखिरी घंटे तक कभी कहीं छोड़ा हो। ये जो किलर इंस्टिंक्ट है BJP की, खास करके नरेंद्र मोदी की, उसकी हम लोग तारीफ भी करते थे कि जो लड़ने का मादा है, जो जीतने की भूख है BJP में, और सारा कुछ साम दाम दंड भेद, हालांकि उनके जो रास्ते हैं उससे हम लोग सहमत नहीं रहे कभी, लेकिन जो लड़ने का मादा है उसकी जरूर तारीफ हम लोगों ने की। क्या वजह है कि आखिरी के 2 दिन मोदी और Amit Shah दोनों लोग गायब हैं? खेल क्या है? इसकी दो तरह की व्याख्याएं हो रही हैं। एक व्याख्या है कि नरेंद्र मोदी और Amit Shah ने कुरुक्षेत्र छोड़ दिया, वो युद्ध का मैदान जहां धर्म और अधर्म का युद्ध हुआ था, पहले ही छोड़ दिया। वो समझ गए कि हरियाणा में कांग्रेस पार्टी को अब कोई रोक नहीं सकता है और BJP बुरे तरीके से चुनाव वहां हारने जा रही है। लेकिन मैं एक इसको दूसरे एंगल से देखता हूं राजीव, ये सिर्फ इतना भर नहीं है।
जी।
नरेंद्र मोदी की खासियत है कि चुनाव भले ही वो हार रहे हों, लेकिन आखिरी विकेट तक वो बैटिंग करने के आदी हैं। अगर 2 दिन पहले छोड़ रहे हैं तो जरा इसको देखिएगा आप, जो BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष को बनाने की कश्मकश चल रही है इस समय, आरएसएस बनाम गुजरात लॉबी सिर्फ फुटव्वल के स्तर तक पहुंच गया है और लगातार एक दूसरे को चेक किया जा रहा है। आरएसएस ने दो टूक कह दिया है कि या तो सरकार में आप रहिए या संगठन में रहिए, दो में से एक तय कर लीजिए। अगर आप सरकार में हैं तो फिर संगठन हमारे हाथ में रहेगा, और उसके लिए जो नाम आए वो नाम नरेंद्र मोदी के लिए बहुत संकट में डालने वाले हैं।
जी।
सबसे बड़ा जो नाम चल रहा था वो संजय जोशी का, फिर वसुंधरा राजे सिंधिया का, ये दो नाम ऐसे, ये दो, या फिर गडकरी का, ये तीन व्यक्ति ऐसे हैं कि अगर वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हो जाते हैं तो फिर गुजराती लॉबी उल्टे पांव गुजरात जाएगी, फिर कोई रोक नहीं सकता उनको। आरएसएस पर जो हमला किया गया था लोकसभा चुनाव में जेपी नड्डा के द्वारा, कहा था कि हमें आरएसएस की जरूरत नहीं है, हमारे पास अब इतने वर्कर खुद ही हैं, और उसकी वजह यह थी कि आरएसएस थोड़ा साइलेंट मोड पर चला गया था, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने उसके किसी भी सलाह को नहीं स्वीकार किया। वो तो कर्नाटक के चुनाव के बाद ही कह दिया था कि अब हिंदुत्व के एजेंडे और नरेंद्र मोदी के चेहरे पर हम चुनाव नहीं जीत सकते।
जी बिल्कुल।
लेकिन मोदी जी राम मंदिर का उद्घाटन करके आ रहे थे और मोदी जी को अपने पर भरोसा हो ना हो, लेकिन कारपोरेट मीडिया पर भरोसा था। फिर वो नॉन बायोलॉजिकल भी आया, सब आया, किसी तरीके से चुनाव जीता जाए।
लेकिन चुनाव वो हार गए। मैं उसको हार ही कहता हूं। जहां आप 400 पार की बात कर रहे हो, 240 पर क्लीन बोल्ड हो जाए, तो वो एक तरह की बड़ी हार है BJP नरेंद्र मोदी के लिए खासकर। आरएसएस ने वहीं से शिकंजा कसना शुरू किया। हरियाणा की बैटल नरेंद्र मोदी ने दे दी आरएसएस को, और अब मोदी इसमें अपना अवसर ढूंढ रहे हैं, क्योंकि चुनाव तो हाथ से गया। अब दरअसल आरएसएस कितना स्कोर करके आती है वहां, तो इसमें मोदी और शाह दिखाएंगे कि देखिए मोदी जी गायब हुए तो ये नतीजा निकला। तो असल में ये आरएसएस बनाम BJP नरेंद्र मोदी खासकर गुजरात लॉबी का खेल है। और आज चुनाव प्रचार में कौन था? राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी, ये दो लोग चुनाव प्रचार में थे हरियाणा।
जी।
ये साबित करता है कि आरएसएस के हाथ में चुनाव प्रचार है, लेकिन मोदी और शाह के लिए ये मौका बन गया कि वो आरएसएस को बता सके कि ये हैसियत है आप, क्योंकि वो इलेक्शन तो गया, ये उनको मालूम है। इसलिए 2 दिन पहले उन्होंने ये जो दूरी बनाई है वो असल में खेल यहां है, ये मुझे लगता है। लेकिन इससे एक बात साफ हो रही है राजीव जी, कि हरियाणा में किसी भी कीमत पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने नहीं जा रही। ये पूरे प्रकरण से ये बात साफ हो गई है। और Rahul Gandhi ने जिस तरह से 4 दिन के लिए डेरा जमा दिया है, और BJP कहां है? डेरा सच्चा सौदा के राम रहीम पर। अब न तो BJP के लिए राम सहायता कर रहे हैं, ना राम रहीम क्या करेंगे हमें नहीं भरोसा। अगर आपका राम की जगह पर राम रहीम से हो गया है तो फिर आप समझ सकते हैं कि क्या BJP का हाल क्या है। और ये 2024 के चुनाव से जो BJP का पतन शुरू हो रहा है, जरा उनसे पूछिए जो कहते थे कि 2000 हम 50 साल तक राज करेंगे, जो विश्वगुरु बना रहे हैं, 2047 तक का एजेंडा लेकर के बैठे हैं, उनकी हालत ये है अब कि अब उन्हें आने वाले चुनाव भी हाथ से फिसलते हुए दिख रहे हैं। और इस समय की राजनीति और इस समय की चुनावी राजनीति, मैं छोड़ देता हूं 1-2 मिनट के लिए राजनीति, इस समय की चुनावी राजनीति भी Rahul Gandhi के गिरफ्त में आ चुकी है। अब Rahul Gandhi चाहे जलेबी बोले या कोकीन बोले, देश का हर मस्तिष्क अब Rahul Gandhi के एक एक शब्द को सुन रहा है। और ऐसे में मोदी और शाह से लेकर के मोहन भागवत तक को अब कोई स्पेस हमको दिखाई नहीं पड़ रहा है कि वो क्या आगे उनका एजेंडा क्या होगा, आगे उनकी नीतियां क्या होंगी, ये बड़ा मुश्किल है। लेकिन Rahul Gandhi तो अब पूरा मैदान मार चुके हैं, इसमें कोई दो राय।
Rahul Gandhi मैदान मार चुके हैं और आखिरी बॉल पर यानी वोटिंग से ठीक पहले अगर इतने कद्दावर नेता, पूर्व सांसद और अशोक तंवर को, जो दलित नेता भी हैं, उनको अगर कांग्रेस में वापसी उनकी करवाई जाती है तो ये अपने आप में बड़ी बात इसलिए क्योंकि कांग्रेस के लिहाज से, लेकिन बहुत बड़ा झटका BJP के लिहाज से। और यहां से BJP क्या और टूट गई है, लेकिन BJP के अंदर खाने जो चल रहा है उसकी परतें उधेड़ने खोलने की कोशिश कर रहे थे प्रोफेसर रविकांत जी, और अभी आप सुन भी रहे थे। आरएसएस बनाम BJP जो चल रहा है, क्या वही है या नरेंद्र मोदी ने पहले हथियार डाल दिए कि कुछ भी हो जाए यहां दाल नहीं गलने वाली है? डॉक्टर राकेश पाठक जी, आप कैसे देखते हैं इसको, हरियाणा के चुनाव और उसमें BJP का पीछे हटना और नरेंद्र मोदी का 2 दिन पहले चुनाव प्रचार से दूर हो जाना, इसको किस लिहाज से आप देखते हैं?
राजीव जी, हरियाणा की राजनीति में आज जो सरप्राइज एलिमेंट Rahul Gandhi ने दिया है, सर्जिकल स्ट्राइक भी उसे कह सकते हैं, वो ये बताता है कि Rahul Gandhi अब इस तेवर में है, सारा निजाम पलट के रख दूंगा, सारा निजाम पलट के रख दूंगा, अभी तो देख रहा हूं हवा जमाने की।
वाह,
तो Rahul Gandhi जमाने की हवा को देखते देखते अब निजाम अपनी पार्टी का भी बदलने पर आमादा है। लगातार बदल रहे हैं, वे अपने तई अपने तेवरों के साथ पार्टी को चला रहे हैं। आज के इस घटनाक्रम में जो हम स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं, दिखा रहे हैं, अशोक तंवर की घर वापसी, इसमें Rahul Gandhi ने दो तीन मोटे मोटे संदेश दिए। नंबर एक, अब पार्टी के क्षत्रपों को यह भूल जाना चाहिए कि आज से 10 साल पहले के Rahul Gandhi हैं या 10 साल पहले की कांग्रेस है। 2019 में चुनाव के बाद इस्तीफा देने वाले Rahul Gandhi और 4 जून के बाद के Rahul Gandhi में बहुत फर्क है। अब जो प्रादेशिक नेता हैं, जो सूबेदार हैं, उन्हें भी Rahul Gandhi आदम कद करने पर आमादा है। उन्होंने अशोक तंवर की घर वापसी के जरिए न केवल शैलजा को बल्कि हुड्डा साहब को भी संदेश दे दिया है कि अब आप लोग अपनी अपनी ढपली बजाना बंद कर दीजिए, अब पार्टी में वही होगा जो कांग्रेस का आला कमान चाहेगा, कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष चाहेगा या Rahul Gandhi चाहेगा। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि आज के संदेश के जरिए चुनाव नतीजों के दिन की भी तैयारी Rahul Gandhi ने कर ली है राजीव, क्योंकि मान लीजिए जो अब तक आकलन आप सबका है, हमारा है, बाकी पत्रकार साथियों का है, नतीजे वैसे ही रहते हैं, तो उस दिन जब विधायक दल की बैठक होगी, जब विधायक दल की बैठक में नेता चुना जाएगा, तब इनमें से कौन बनेगा मुख्यमंत्री के सवाल को हल करने के लिए भी पार्टी को Rahul Gandhi की मर्जी के बिना कोई फैसला नहीं करना है, यह संदेश उन्होंने आज दे दिया। और कांग्रेस पार्टी को वर्षों से इसी चीज की जरूरत है।
पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व तो लंबे समय से इतना कमजोर था कि जो कमजोर होते मुगल साम्राज्य में होता था ना कि उसके जो मनसबदारी हुआ होते थे, मनसबदार 5000 मनसबदार, 10,000 मनसबदार, वे दिल्ली को आंखें दिखाने लगते थे, वे खुद को आजाद घोषित कर देते थे। कोई दक्कन का सूबेदार मुगल साम्राज्य को आंखें दिखाने लगता था। लेकिन वही स्थिति कांग्रेस में पिछले 10 सालों से थी कि राज्यों के नेता कांग्रेस के आला कमान को गुन नहीं रहे थे, उसको तवज्जो नहीं देते थे। Rahul Gandhi ने आज ये बता दिया है कि अब पार्टी बदल गई। अब आते हैं आपके प्रश्न के दूसरे हिस्से पर कि भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी, Amit Shah 2 दिन पहले मैदान छोड़कर क्यों चले गए। देखिए राजीव जी, जो हम सबको दिख रहा है, जो आम लोगों को दिख रहा है, जो पत्रकारों को दिख रहा है, क्या वो नरेंद्र मोदी की अपनी गुप्तचर एजेंसियों को नहीं दिख रहा होगा? क्या वह सब संघ के अपने नेटवर्क को नहीं दिख रहा होगा? क्या पार्टी के संगठन, जो जमीनी तौर पर पार्टी के संगठन के जो नेता वहां काम कर रहे हैं, क्या वो हरियाणा की नब्ज पर हाथ रखकर दिल्ली को ये नहीं बता रहे होंगे कि 8 अक्टूबर बहुत भारी पड़ने वाला है? शायद इसीलिए मुख्यधारा के, तथाकथित मुख्यधारा के मीडिया के चैनलों के थंबनेल में से नरेंद्र मोदी की तस्वीरें हट गई। लगभग शुरू से ही नहीं थी, वहां तो जेपी नड्डा थे या नायब सिंह सैनी थे, और वो 5 तारीख के बाद आप देखेंगे जो एग्जिट पोल हम भी दिखाएंगे शाम को, बाकी चैनल भी दिखाएंगे, उस दिन और आप अंदाजा लगा लीजिए कि अगर नोएडा मीडिया के थंबनेल में मोदी की तस्वीर नहीं हो तो मोदी जी के इस फैसले की तस्दीक करेगी कि वे समय रहते मैदान छोड़कर चले गए और उन्होंने ये फैसला ठीक किया है, क्योंकि ब्रांड मोदी खतरे में। हरियाणा का चुनाव इस बात की भी तस्दीक करेगा कि Rahul Gandhi, कांग्रेस पार्टी जिन मुद्दों को लेकर ये चुनाव लड़ रहे थे और भारतीय जनता पार्टी जिन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ रही थी, Rahul Gandhi के कट पेस्ट वीडियो, मार्क की गई फोटो, भाषण में से निकाला गया एक शब्द, जलेबी, फैक्ट्री, आरक्षण, उन सब पर भी जनता मोहर लगाएगी कि जनता को झूठ स्वीकार है या वो सच को जानती समझती है। उसके विवेक की छन्नी इतनी बारीक है कि वो जानती है कि कब Rahul Gandhi ने सचमुच में क्या कहा था और उसे किसे चुनना है। हम जनता से बिल्कुल नहीं कह रहे हैं वो किसे चुनने जा रही है, किसे चुने ना, हमारा ये काम है, ये हरियाणा की जनता तय करे।
जी।
लेकिन नरेंद्र मोदी का पीछे हटना इस बात की तस्दीक करता है कि हरियाणा में वो होने जा रहा है जो इस वक्त हम और आपको सबको दिखाई दे रहा है। अंतिम बात, संघ के साथ उनका जो संघर्ष चल रहा है वो 8 तारीख के बाद बढ़ने वाला है।
और उसकी पहली कसौटी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद का चुनाव है। जो नाम चर्चा में है उन नामों में से किस पर मोहर लगेगी? क्या नरेंद्र मोदी की संघ के सुप्रीमो से कोई बैठक होने वाली है? क्या उन्हें मिलने का कोई समय दिया गया है या समय नहीं दिया जा रहा है? ये मीटिंग टाली जा रही है। इन कई सवालों के उत्तर 8 अक्टूबर की शाम को मिल जाए। जी राजीव।
जी बिल्कुल, 8 अक्टूबर की शाम तक यानी सुबह, लेकिन 8 अक्टूबर की सुबह 6 बजे से आप लाइव देखिए, हमारे साथ जुड़िए और पल पल की रिपोर्ट, क्योंकि उस दिन काउंटिंग है और उस दिन हम आपको बताएंगे कि जम्मू कश्मीर और हरियाणा में सरकार किसकी बनने जा रही है। शाम तक बहुत कुछ हो जाएगा और उसके बाद बहुत सारी तस्वीरें आप देखेंगे जिसका जिक्र कर रहे हैं हमारे साथी डॉक्टर राकेश पाठक जी। जरा आना चाहता हूं प्रशांत टंडन जी आपके पास। प्रशांत जी, कैसे देखा जाए ये क्या झटका सिर्फ माना जाए या बड़ा झटका माना जाए? और इससे मेरी जानकारी में 7 सीटें जो हैं वो कांग्रेस की बढ़ती हुई दिखाई देती हैं। जो मैं अभी बात कर रहा था तो ये बताया गया कि अशोक तंवर के आने से 7 सीटें और जोड़ लीजिए जो कांग्रेस को जितनी आ रही हैं उसमें, तो ये छोटी मोटी बात नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि आखिर नरेंद्र मोदी और Amit Shah क्या यहां बाएं दाएं करके बचने बचाने की कोशिश में हैं? हरियाणा का चुनाव क्या उस मुकाम पे पहुंच गया है जहां से अब महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव के नतीजे भी डराने वाले दिखाई देंगे नरेंद्र मोदी को, उनकी पार्टी को? कैसे देखते हैं इस चुनाव को और आज के घटनाक्रम को?
जी राजीव जी, अभी आपने वीरेंद्र सहवाग की चर्चा की थी कि वीरेंद्र सहवाग भी कांग्रेस के लिए प्रचार कर रहे हैं और Rahul Gandhi ने वीरेंद्र सहवाग वाली पार्टी पारी खेल दी है हरियाणा में। और कल से BJP के तमाम नेता सोशल मीडिया पे जलेबी बना रहे थे। Rahul Gandhi ने उन्हीं की जलेबी उन्हीं के कढ़ाई से निकाल कर अपने पेट पे रख ली। ये हरियाणा की राजनीति जो है शुरू से बड़ी दिलचस्प रही है और ये राजनीति के रंग है।
जी
देखिए, हरियाणा की जो आया राम गया राम की परिभाषा है वो भी हरियाणा से ही निकली थी। और आखिरी ये जो हुआ है अशोक तंवर का, निश्चित तौर पर इसमें दोनों बातें राजीव जी। एक तो बात यह है कि अशोक तंवर भी अच्छे मौसम वैज्ञानिक साबित हुए, उन्होंने भी सही समय पे जो है वो रास्ता चुना। और जैसा हम लोग बहुत दिन से चर्चा कर रहे हैं, हम लोगों ने खुद जाके भी देखा कि वहाँ पे आप देखिए कि 36 बिरादरी की एकता की बात हो रही है हरियाणा में, गांव-गांव में बात हो रही है। ये 36 बिरादरी की एकता ही BJP के लिए परेशानी का कारण है।
और इसी में जो दलित समाज या जाट दलित एकता या तमाम समाजों की एकता, यही पहले से ही तय था। अशोक तंवर के आने से जो BJP एक दलित वोटरों के बीच में कंफ्यूजन क्रिएट करने की स्थिति पैदा कर रही थी, उसको बड़ा झटका लगा है निश्चित तौर पे। और जहां पे भी इस तरीके के कंफ्यूजन की वजह से कुछ मार्जिन रह गया होगा, वो रास्ता कांग्रेस ने रिकवर किया होगा, और या जब पोलिंग होगी तो वो रास्ता रिकवर हो जाएगा, जैसा आप बता रहे हैं 6-7 सीटों पर। लेकिन ये हम लोग कई दिन से राजीव जी चर्चा यहाँ पे कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी और Amit Shah ने गुजरात को, माफ कीजिएगा, हरियाणा में सरेंडर कर दिया, हरियाणा को छोड़ दिया इन्होंने। वो महाराष्ट्र और झारखंड की तरफ फोकस कर रहे हैं। इसकी भी वजह तलाशनी होगी। और ये केवल कल नहीं छोड़ दिया कि 3 दिन से नहीं जा रहे थे छोड़ दिया। ये जैसा एक साथी हमारे कह रहे थे कि उनको पहले से इसका आभास था। आभास तो उनको उस वक्त भी था जब उन्होंने खट्टर को हटाया था, और वो खट्टर को हटाने से बात बनी नहीं। बेसिकली देखिए, हार का ठीकरा किस पे फोड़ा जाए, इसको मोदी जी ने बचा लिया है। मनोहर लाल खट्टर मोदी जी के पुराने मित्र हैं, कल मैं बता रहा था उनकी मित्रता के बारे में।
जी।
वो उन्होंने अपने दोस्त को हार का ठीकरा उनके सर पे फोड़े जाने से बचा लिया है। अब फोटो सैनी का और नड्डा जी का लगेगा वहां पे, खट्टर साहब जो है वो आराम से मंत्री बना लिए गए। तो इसलिए मोदी जी ने अपने दोस्त को जो है वो बचाने का काम किया है। दूसरी बात, एक और कोशिश ऐसा नहीं कि जारी नहीं है, कोशिश जारी है। देखिए, इलेक्शन कमीशन ने राम रहीम को दे दी, पेरोल पे एनओसी दे दिया। राम रहीम को चुनाव के ठीक पहले पेरोल मिल गया। उनको कोर्ट से हरियाणा जाने की इजाज़त नहीं है, लेकिन वो बागपत में बैठकर ऑनलाइन प्रवचन कर रहे हैं और BJP के तमाम कैंडिडेट ऑनलाइन उनसे आशीर्वाद मांग रहे हैं। वो वीडियोस हरियाणा में भेजे जा रहे हैं। ये कोशिशें जारी है BJP की, चुनाव आयोग की देखरेख में, चुनाव आयोग के आशीर्वाद से। लेकिन तमाम चीज़ें देखिए, जब हवा चलती है तो फिर वो तमाम सारे छोटे बड़े पेड़ उखड़ जाते हैं। राम रहीम भी इस हवा में उखड़ ही जाएंगे। तो ये लगभग तय है कि
लोकसभा चुनाव के समय भी ये आए थे, लेकिन 5 सीटें गंवा के निकले।
जी जी। और सिरसा में देख लीजिए क्या हुआ, सिरसा में ही उनका आश्रम है, सिरसा में ही उनका अखाड़ा है।
बिल्कुल।
तो इसलिए आप देखिए कि राम रहीम हो या इलेक्शन कमीशन हो, ब्यूरोक्रेसी हो, तमाम सारे हथकंडे BJP या नरेंद्र मोदी अपनाने के बाद तब उन्होंने हरियाणा छोड़ा। और एक आखिरी बात देखिए, मोदी जी किसानों से घबराते हैं। आपको याद होगा कि 2022 में पंजाब गए थे और किसानों ने चक्का जाम कर दिया था, सड़क पे थोड़ी देर 15-10 मिनट मोदी जी को रुकना पड़ गया था। तो वो कह के लौटे थे कि अपने मुख्यमंत्री से कह देना कि मैं जिंदा लौट आया। अब केवल आप देखिए कि मोदी जी किसान बिल जो कृषि बिल है उनको वापस लेने पड़े। ये काम मोदी जी ने कहीं और नहीं किया है। अपनी बात को वापस देना, चाहे वो सेबी के अध्यक्ष हो, कोई भी हो, अब तक का मामला देख लीजिए, पिछला मामला देख लीजिए, झुके ये किसानों के आगे हैं, हार किसानों से मानी है। और हरियाणा का चुनाव भी किसान ने ही उलट दिया इनका। तो किसान से मोदी जी घबराते हैं और किसान से घबराहट की वजह से वो कैंपेन के पहले ही यहाँ से रुखसत हो लिए हैं। तो हरियाणा का चुनाव देखिए, सीटों का एग्जिट पोल आप दिखा देंगे और उसमें, लेकिन हरियाणा का चुनाव की दिशा जो है वो लगभग तय दिखाई दे रही है। और एक और मौसम वैज्ञानिक हैं जो 2024 के लोकसभा चुनाव में एग्जिट पोल के माध्यम से उन्होंने काफ़ी नाम कमाया था, 400 पार करा दिया था BJP को, उन्होंने भी पाला बदल लिया है।
<laughs>
<laughs> तो ये मौसम वैज्ञानिकों का दौर है राजीव जी।
जी बिल्कुल बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। पाला बदलने वालों की संख्या बढ़ने वाली है, ये आप तय मानिए, क्योंकि हरियाणा का चुनाव आज चुनाव प्रचार खत्म हो गया है, शोर थम गया। अब डोर टू डोर या शांतिपूर्ण परसों तक आप जो कर सकते हैं करिए, लेकिन चुनाव में रिजल्ट क्या आने जा रहा है ये सबको पता है। और नरेंद्र मोदी तो वो सबसे बड़े मौसम वैज्ञानिक हैं, उनको तो सबसे पहले पता है, शायद इसीलिए उन्होंने पहले ही मैदान छोड़ दिए। तो मैदान नरेंद्र मोदी छोड़े हैं, उनके साथी जो Amit Shah हैं वो छोड़ चुके हैं, लेकिन इसके क्या मायने हैं? और इस बीच आज Rahul Gandhi आखिरी पारी में क्यों अशोक तंवर को अपने पाले में लेके आ गए, इसके क्या मायने, जरा समझते हैं समीरात्मज मिश्र जी से। और इसी पे हम चर्चा भी कर रहे हैं, इसके आगे भी बढ़ेंगे अपने, इससे आगे जब हम बढ़ेंगे तो समझेंगे कि इसका असर अब दूसरे राज्यों पर क्या पड़ने जा रहा है, कांग्रेस पार्टी के अंदर खाने क्या चल रहा है और उस पर इस जीत या हार का क्या असर पड़ने जा रहा है। और दो राज्यों के जो इसके बाद फटाफट चुनाव होंगे, महाराष्ट्र के चुनाव कल कोल्हापुर में Rahul Gandhi हैं, अब कल से Rahul Gandhi अगली भूमिका में नजर आ रहे हैं। Rahul Gandhi कल महाराष्ट्र के कोल्हापुर में रहेंगे और परसों जब चुनाव का समय होगा तो उसी महाराष्ट्र से नरेंद्र मोदी किसानों को आर्थिक सहायता जो देते हैं वो बांटेंगे, यानी कहीं ना कहीं किसानों को साधने की कोशिश करेंगे नरेंद्र मोदी। तो ये आखिरी समय में कुछ कुछ करना ये नरेंद्र मोदी करते रहते हैं, अब उसमें कुछ भी नया नहीं है, हम लोगों ने बहुत देख लिए पिछले 10 साल में। जरा आना चाहता हूं समीर जी आपके पास, आपसे समझूं, क्या लगता है आपको कि यहां नरेंद्र मोदी, Amit Shah, Rahul Gandhi, इन तीनों और खासकर नरेंद्र मोदी और अमित और Rahul Gandhi की बात की जाए तो इस चुनाव में जो भूमिका इन दोनों की अपने अपने पार्टियों के लिए रही है उसमें कौन आगे कौन पीछे आपको दिखाई देता है? दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि आखिरी समय में लाकर अशोक तंवर को क्या कितना फायदा आपको नजर आता है कि होने जा रहा है? और तीसरी इस बात और तीसरा सवाल इसके साथ ये कि क्या BJP के अंदर खाने सचमुच एक कुछ जंग जैसी स्थिति हो गई है?
असर को देखा जाए तो ये बिल्कुल साफ जो एक बिल्कुल ऐन मौके पर ये जो घटना आज हुई है कि अशोक तंवर कांग्रेस में अचानक, पहले से कोई प्लानिंग और बहुत से लोगों को नहीं पता था जो कांग्रेस बीट को बहुत दिनों से कवर कर रहे हैं, थोड़ी देर पहले जरूर पता लग गया, वो हम लोगों को भी जानकारी, लेकिन तब तक वो मंच पर आ ही गए थे। ये देखें कि पिछले करीब एक हफ्ते से अगर हम लोग देखें, जब से कहा जा सकता है कि चुनाव प्रचार में दिलचस्पी लेना बंद कर दिया प्रधानमंत्री मोदी ने, Amit Shah ने, यद्यपि एक दो रैलियां उन्होंने की जरूर, लेकिन रैलियों का भी किस तरह से जो प्रदर्शन रहा वो दिखाई पड़ा, संतोषजनक उनके लिए नहीं कहा जा सकेगा। और लेकिन इसमें एक चीज पर बहुत फोकस्ड थे और उससे उनको उम्मीद रही होगी कि शायद ये कुछ असर कर जाए। वो चीज थी कि वो कुमारी शैलजा को लेकर वो लोग बड़े चिंतित थे कि उनका बड़ा अपमान हुआ है कांग्रेस पार्टी। यद्यपि शैलजा ने बिल्कुल खुले तौर पर कह दिया कि इंटरव्यू में कि वो अंतिम दम तक भारतीय जनता पार्टी में नहीं जाने वाली है, कांग्रेस पार्टी में ही रहेंगी, क्योंकि मनोहर लाल खट्टर ने उनको सीधे तौर पर ऑफर कर दिया था। प्रधानमंत्री जी ने भी अपनी सभाओं में ये बात कही और कुमारी शैलजा के सम्मान की बात करते रह गए और इधर सम्मान ढूंढने के लिए अशोक तंवर साहब जो है अचानक कांग्रेस में चले आए, जो कि अभी गए हुए थे भारतीय जनता पार्टी में और भारतीय जनता पार्टी को वोट देने की अपील कर रहे थे। तो एक बड़ा ये मास्टर स्ट्रोक इस तरह का है जो कि पिछले 10 साल से भारतीय जनता पार्टी खुद कर रही थी और अब छोड़कर, चाहे वो सहवाग का आना हो, और सबसे बड़ी बात सुभाष चंद्रा को देख रहे हैं हम लोग जो जी न्यूज के सर्वे सर्वा है, प्रमुख है, वो भी कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशियों का प्रचार कर रहे हैं, शुरू से ही खुलकर आ गए हैं। भारतीय जनता पार्टी में टिकटों का बंटवारा हुआ तभी से भगदड़ सी मच गई पार्टी छोड़ने वालों का। उसी से ये पता लग रहा है कि किस तरफ लोगों का झुकाव है। और हरियाणा में जो लोग भी जा रहे हैं, जिन्होंने भी वहां लोगों से बातचीत की, रिपोर्टर्स, पत्रकार और लोग सर्वे करने वाले, उनको भी इस बात का एहसास है पूरी तरीके से कि हरियाणा में लोग चाह क्या रहे हैं। जो लोग भारतीय जनता पार्टी के बहुत बड़े समर्थक हैं, बहुत अब भी जो समर्थक हैं, उनको भी ये भरोसा नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी कहीं से जीत रही है। और इसका तो एक कहा जाए कि उदाहरण हम लोगों ने खट्टर की उस सभा में देखा, सभा क्या जो उनके कार्यकर्ताओं की मीटिंग हो रही थी, कि एक युवक सीधे तौर पर कहने लगा कि ना तो सरकार बन रही है हमारी, ना तो हमारा विधायक जीत रहा है। ये सारी चीजें ये दिखा रही हैं कि इसका परिणाम क्या आने वाला है, क्या हो सकता है। बिल्कुल सही कहा गया अभी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बड़ा मौसम वैज्ञानिक कोई नहीं है। अब उन्होंने सोचा कि जब यहाँ पर इस तरह की स्थिति आएगी, लोकसभा चुनाव के बाद से ही उनके ऊपर जैसे दबाव डाले जा रहे हैं कि आपके ऊपर चुनाव हारने की अब जिम्मेदारी दी जाए। हारे तो पहले भी हैं, विधानसभाओं के तमाम चुनाव हारे हैं, लेकिन तब केंद्र में इतनी मजबूत स्थिति में वो रहे हैं कि कोई सीधे सवाल नहीं उठा पा रहा था। अब तो सवाल सीधे तौर पर लोगों ने उठाना शुरू कर दिया है। और हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड के चुनाव के बाद, जम्मू कश्मीर के बाद ये खुले मंच से ये चीजें कही जाने लगेंगी, इसकी पूरी आशंका उनको लग रही है। तो यहां से अब एक फिर से आवाज न उठे, इसीलिए पहली बात तो कोई उन्होंने फेस नहीं तय किया कि मेरे ही फेस पर चुनाव लड़ा जाएगा, चाहे पिछले दिनों, पिछले साल जो विधानसभा के चुनाव हुए हो, चाहे लोकसभा के चुनाव। एक जो डिक्लाइन फेज होता है किसी भी चीज का, किसी भी एरा का, वो बिल्कुल साफ तौर पर दिखाई पड़ रहा है। लोकसभा चुनाव के बाद जिस तरह से दिखा, वो अब और तेजी से दिखाई पड़ रहा है हरियाणा के चुनाव में, जम्मू कश्मीर के भी चुनाव में। जिन जगहों पर ये पूरा फोकस किए हुए थे, वहां भी उतना आत्मविश्वास नहीं है कि वहां भी फिर से ये सरकार बनाने की स्थिति में किसी के साथ, अकेले दम पर तो नहीं, किसी के साथ भी बनाने की स्थिति में है। लेकिन हरियाणा में तो ये साफ दिखाई पड़ रहा है। और चुनाव प्रचार से खुद को अलग कर लेना, एक चीज और भी जो कही जा रही है वो ये भी है कि हरियाणा में जो तमाम चुनाव लड़ रहे लोग हैं, अब उन लोगों की तरफ से भी कोई ऐसी डिमांड नहीं है कि प्रधानमंत्री की सभाएं वहां पर की जाए।
जी
ये रिपोर्ट ये हरियाणा के कई भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने बताई है, ऑफ the record obviously, वो खुले मंच से तो कोई नहीं बताएगा इस बात को। तो एक ये भी बड़ा फैक्टर है कि अब जिस पार्टी में सबसे बड़े स्टार प्रचारक, या यूं कहें कि सिर्फ वही एक स्टार प्रचारक हुआ करते थे या उसको प्रचारित किया जाता था, उनकी अब कोई डिमांड ही नहीं है। लोग कह रहे हैं कि आप आइए ही मत अब, या कोई कह ही नहीं रहा है कि आप मेरे विधानसभा में आए। उसके पीछे बहुत बड़ा कारण ये है कि सारे मुद्दे, सारी चीजें, सारी बातें वही दोहरा रहे हैं जो 2013 में दोहराते थे, जब हरियाणा में सरकार में नहीं थे, केंद्र में सरकार में नहीं थे। तो लोग सुनते सुनते भी उन चीजों को ऊब गए हैं। और इस बात को कि लोग सुनते सुनते ऊब गए हैं, ये तो सीधे तौर पर, साफ तौर पर कैमरे के सामने लोग अब कहने लगे हैं। तो इन सारी चीजों, ये सब स्थितियां या प्रधानमंत्री को, अच्छा जो सभाओं में, जिनमें जो सभाएं उनकी हुई भी, यहाँ पर 4 सभाएं, वहां जो उनका परफॉर्मेंस रहा, रैलियों में आई जो भीड़ रही, तो उसने भी उनको हतोत्साहित किया होगा।
जी
तो केवल ऐसा नहीं है कि हार मान लिए है तभी इसका तो एहसास था ही, लेकिन अंतिम क्षणों का उपयोग वो पूरी तरह से करते इसलिए नहीं कर रहे हैं कि अब वहां लोग भी नहीं चाह रहे हैं कि आप इस तरह से अब जोरदार प्रचार करिए, क्योंकि आपके पास कहने के लिए, बताने के लिए कुछ चीजें नहीं है, तो कोई फायदा उसका नहीं होगा। तो सबसे बड़ा यह है कि वहां के लोगों से वो हतोत्साहित हुए। और फिर ये हुआ कि अब चलो महाराष्ट्र और झारखंड को साधा जाए, क्योंकि कम अब इन चुनाव की ये मुझे लगता है कि 8 तारीख के बाद ही शायद घोषणा हो जाएगी, तो तब तक जितनी घोषणाएं वहां के लिए करनी है वो कर दी जाए।
जी बिल्कुल, अगले सप्ताह भर में आप देखेंगे वहां की घोषणा भी हो जाएगी। महाराष्ट्र और झारखंड में 10 से 12 तारीख के बीच उस चुनाव की घोषणा भी होने वाली है। लेकिन इस बीच इधर Rahul Gandhi ने जो खेल खेला है, जिसमें आज अशोक तंवर को मंच पर लाकर BJP को झटका दिया, उससे 2 दिन पहले Rahul Gandhi जलेबी की बात कर रहे थे और जितने भी BJP और BJP के भक्तगण जो हैं वो जलेबी की फैक्ट्री खोजने में लग गए और दूसरी तरफ फैक्ट्री ही नहीं बल्कि उसके एंगल को खोज रहे हैं, कोण को खोज रहे हैं, किस एंगल से जलेबी को बनाया गया है। इसमें उलझे हुए BJP के भक्तगण जो अभी लगातार ट्वीट पे ट्वीट, मैसेज पे मैसेज, हमारे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट पे कमेंट, ये तमाम चीज़ें अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं लगता है कि सही उलझाया है Rahul Gandhi ने। उलझे रहो भाइयों, उलझे रहो और आगे 8 तारीख को रिजल्ट आएगा तो सिर झुकाकर आगे बढ़ना और महाराष्ट्र के रिजल्ट की तरफ देखना। आना चाहता हूं अमलेंदु जी आपके तरफ, कैसे ये खोज रहे हैं? आप भी खोज रहे हैं क्या जलेबी की फैक्ट्री और एंगल, कौन किस एंगल से है बनाया है?
कहा जाता है कि बिजी रखना हो तो गोल कमरे में बैठा कर एंगल खोजने बता दीजिए, पूछिए कि कौन से एंगल है, क्या है, चारों कोण खोजिए।
राजीव जी असल में
जलेबी के चारों कोण खोजे जा रहे हैं, भक्तगण लग गए हैं उसमें।
जी राजीव जी, भक्तगणों को टास्क मिल गया है, अब वो जलेबी का आयतन नाप रहे हैं, जलेबी की जो है वो नाप रहे हैं कि वर्गाकार है कि त्रिभुजाकार है, इसको नापने में लग गए हैं भक्तगण। लेकिन इसके जरिए राजीव जी ये भी मालूम पड़ गया कि भक्त निपट मूर्ख हैं और जैसे इनके देवता हैं वैसे ही ये मूर्ख हैं। अब पाठक जी का आएगा वीडियो, वो तो आएगा ही, लेकिन ये यही
भाई वो तो झोला उठा के चल देंगे, भक्तगण क्या करेंगे, उनके दो रुपए का भी हिसाब नहीं होगा, उनको समझ में नहीं आ रहा है। वो तो झोला उठा के चल देंगे, बोलेंगे जो था हम लेके जा रहे हैं, 2 रुपए का हिसाब तो करके जाओ। भक्तगण क्या करेंगे? फिर वैसे ही मंच पे आएंगे Rahul Gandhi के साथ माफी मांगते हुए, माफ करना मुझे राहुल भैया, गीत गाते हुए।
भक्तगण राजीव जी ये जलेबी छानते रह जाएंगे, क्योंकि इन भक्तगणों को काम ही यही दिया हुआ है जलेबी छानने का।
जी
कभी इनसे मोदी जी छनवाते हैं और Rahul Gandhi छनवा रहे हैं। राजीव जी आप पूरे दक्षिण भारत में चले जाइए, जलेबी वहाँ इस तरीके से खाई जाती है जिस तरीके से यहाँ पे हम लोग रसगुल्ला खाते हैं। यानी जलेबी अगर आपको किसी ने खिलाई तो समझिए कि वो आपका बहुत सम्मान कर रहा है, और कई कई दिन तक वहाँ जलेबी रखी जाती है। और जलेबी उत्तर प्रदेश में भी राजीव जी हर शहर का अपना अलग अलग कल्चर है।
हाँ बिल्कुल।
यहाँ नोएडा और गाजियाबाद में जलेबी आपको सुबह नहीं मिलेगी, लेकिन आप मेरे बदायूं में जाइए, सुबह 5 बजे से आपको जलेबी मिलेगी और रात को 9 बजे तक मिलेगी, कहीं कहीं 11 बजे तक भी मिलेगी। तो हर जगह का अपना अलग अलग कल्चर होता है, उसी हिसाब से जलेबी खाई जाती है। मगर चूंकि भक्त निपट मूर्ख है, नहीं मालूम ही नहीं होता कि जलेबी बनती कैसे है और जलेबी खाई कैसे जाती है। अब ये जलेबी देखिए, जलेबी हमारे यहाँ दूध के साथ भी खाई जाती है, हमारे यहाँ जलेबी रबड़ी के साथ भी खाई जाती है, जलेबी दही के साथ भी खाई जाती है, तो कई तरीके से जलेबी खाई जाती है। और राजीव जी जो हमारे यहाँ मेले लगते हैं, उन मेलों में जलेबी कई कई किलो तुलवा कर लोग गाँव में अपने ले आते हैं, क्योंकि गाँव में जलेबी रोज नहीं मिलती है छोटे गाँव में, क्योंकि उसकी उतनी खपत नहीं होती। तो मेलों में जो जलेबी मिलती है वो भी कई कई दिनों तक रखी जाती है। तो ये भक्तों को मालूम ही नहीं है, बेचारे भक्त टूट पड़े हैं कि जलेबी कैसे। अब वो एक अभी डांडिया जो एक है प्रोफेशनल उसके कांग्रेस के जो यूएस में है, उन्होंने उठा के डाल दिया कि वहाँ जलेबी किस तरीके से मिल रही है। तो ये सब दिख रहा है। अब भक्त लगातार यही पूछ रहे जलेबी जलेबी। बहरहाल राजीव जी, Rahul Gandhi ने आज जिस तरीके से हमले किए हैं और खासतौर से अशोक तंवर का जो प्रकरण है, ये भारतीय जनता पार्टी ना अपने को सहला पा रही है और ना गाली दे पा रही है, दोनों काम हो गए। अब कल तक तो कह रहे थे कि बड़ा अपमान हो रहा है कुमारी शैलजा का और उनको मनोहर लाल खट्टर जो थे वो कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी में आ जाओ। अब वो पवन खेड़ा जो है उन्होंने दिन में ट्वीट किया राजीव जी कि ये कैसी मनोहर कहानियां सुनाते रह गए कि हमारे यहाँ के जो नेता है उनको अपने यहाँ दावत देते रह गए और उनके यहाँ का जो है नेता इधर आ गया। तो ये मनोहर कहानियां जो चल रही थी राजीव जी हरियाणा में, ये मनोहर कहानियां भारतीय जनता पार्टी को बड़ी उल्टी पड़ने वाली है, क्योंकि ये मनोहर कहानियां जो हैं यही भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में सबसे ज़्यादा मुसीबत बनने वाली है। और लोगों को लग ये रहा है कि अगर किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आती है तो ये मनोहर कहानियां करने वाले लोग जो हैं यही मुख्यमंत्री बनेंगे। तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए और परेशानी का सबब है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस तरीके से गायब हुए हैं, जिस तरीके से नड्डा जी गायब हुए हैं और जिस तरीके से Amit Shah जी गायब हुए हैं हरियाणा से, ये साफ समझा जा सकता है राजीव जी कि ये वहाँ हरियाणा को छोड़ चुके हैं। और टीवी चैनल्स भी राजीव जी अब जब हरियाणा की बात करते हैं तो BJP के नाम पे अब मोदी जी का नहीं लगा रहे हैं अभी से पोस्टर नायब सिंह सैनी का लग रहा है या नड्डा जी का लग रहा है।
जी
तो यानी तैयारियां हो चुकी हैं कि पोस्टर जब फटेगा तो किसका फटेगा आप समझ सकते हैं अच्छे तरीके से।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। तो यहाँ बहुत कुछ हम देख रहे हैं हरियाणा के चुनाव से, बहुत कुछ, बहुत पैगाम आप तक पहुंचाएंगे हम, इसलिए क्योंकि ये जो चुनाव है और यहाँ का रिजल्ट ये आगे आने वाले समय में, और खासकर 8 तारीख को शाम को, 8 तारीख याद रखिए, अगला मंगलवार, अभी से ज़्यादा समय नहीं है, मंगलवार यानी 8 तारीख, आज 3 तारीख बीत रही है और बचे हुए 5 दिन इंतज़ार कीजिए, इसके बाद आप BJP के अंदर घमासान देखेंगे बिल्कुल अच्छी तरह से। आना चाहता हूं प्रोफेसर रविकांत जी आपके पास। रविकांत जी, ज़रा बहुत सारी बातें हम लोग कर चुके हैं और उसमें चाहे जलेबी हो, चाहे लास्ट बॉल पे बैटिंग हो, और उस सब के बीच जो चुनाव है, ज़रा गंभीर बात हम कर रहे हैं, बाकी तो छोटी मोटी बातें हो जाती हैं और करें क्या, जब भक्तों को वही पसंद आता है तो थोड़ी सी बात उनकी भी करनी पड़ती है। लगातार जलेबी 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 की फैक्ट्री, और जो कुएं के मेढक जो होते हैं वो उसी को संसार समझते हैं, तो क्या करेंगे। और जलेबी की फैक्ट्री लग सकती है कि नहीं लग सकती है, अब वही सर्टिफिकेट देंगे कि बना लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते हैं, तो छोड़िए उसको रहने देते हैं यहाँ। दूसरी बात बहुत महत्वपूर्ण है, जहाँ से यहाँ पर हम जब आगे बढ़ते हैं, हरियाणा का चुनाव अब पैक हो चुका है, अब मिजाज बदलने वाला नहीं। कल हम लोग गए थे और हमारी पूरी टीम लगातार उधर रही भी, हरियाणा में भी, जम्मू कश्मीर में भी आपने देखा, और हम लोगों ने यही पाया कि धरती पर वहाँ की जो ज़मीन है वहाँ पर वहाँ के लोगों ने ये अब मन बना लिया है कि वहाँ परिवर्तन करना है, और वो दिखाई दे रहा है, इसमें दो राय नहीं है। प्रशांत जी भी थे कल, हम लोगों ने बातचीत भी की बहुत लोगों से।
तो वो साफ दिखाई देता है कि परिवर्तन, यानी कि परिवर्तन वहां दिख रहा है। वो कितने नंबर से हो, यानी कितनी सीटों से हो, ये सेकेंडरी है। लेकिन क्या यहां से अब जब महाराष्ट्र की तरफ देखते हैं, यहां से जब हम अब अगर झारखंड की तरफ देखते हैं, तो कितना मुश्किल या कितना आसान होगा नरेंद्र मोदी के लिए उन दो राज्यों के चुनाव जो होंगे वो और उसका प्रचार, बाकी चीजें, इसको कैसे देखा जाए? जो आज तक सीना चौड़ा करके और हुंकार भरते हुए नरेंद्र मोदी नजर आते थे, उसकी कमी तो साफ साफ यहां दिखाई दे दी, चाहे वो जम्मू कश्मीर हो या हरियाणा हो। क्या इसमें और गिरावट हम देखने जा रहे हैं या कुछ और तिकड़म देखेंगे? क्या कुछ आपको लगता है? ये BJP और आरएसएस के अंदर खाने की कला से बाहर की बात मैं कर रहा हूं। जो चुनावी मंच है, नरेंद्र मोदी खड़े हैं, दोनों तरफ उनका टेलीप्रॉम्प्टर रखा हुआ है, लेकिन उनका चेहरा और उनके हाव भाव को अगर पढ़ने की कोशिश करें, सब कुछ यहां पर हाइपोथेटिकल है। हम एक कल्पना कर रहे हैं, लेकिन कल्पना में 8 तारीख के बाद की कल्पना कैसे देखते हैं आप? साहित्य के आप विद्यार्थी रहे हैं, साहित्य के प्रोफेसर हैं, कहानियां तो अच्छी लिख लेते हैं।
देखिए राजीव जी, कल्पना तो मोदी जी ने बहुत की थी। वो नॉन बायोलॉजिकल भी इसीलिए हुए थे कि उन्हें 75 नहीं अनवरत वो रहना चाहते थे। उन्हें ये एहसास ही नहीं था कि इस देश का मिजाज बदल रहा है और कोई बदलने वाला भी आ गया। 10 साल तक लगातार जिस व्यक्ति पर हजारों करोड़ रुपए खर्च करके उसकी छवि लगातार खराब की गई, वही पार्लियामेंट में खड़े होकर के और सड़क पर आकर के उसने पूरे ब्रांड को, मोदी ब्रांड को ध्वस्त कर दिया। अब मोदी जी अगले साल प्रधानमंत्री रहेंगे या मोदी जी एक नया रिकॉर्ड बनाएंगे, अब कल्पनाओं की बात है। तो मोदी जी तो हो सकता है कि राष्ट्रपति बनने के लिए लग जाएं, प्रधानमंत्री रहे, राष्ट्रपति रहे, एक नया रिकॉर्ड कायम करें वो। तो कल्पनाओं में जीना तो मोदी जी को बहुत बढ़िया से आता है, लेकिन हकीकत भी कोई चीज होती है और हकीकत पूरे कल्पना को, पूरे स्वप्न को ध्वस्त कर देती है। हकीकत यह है राजीव जी कि आज किसान हो, नौजवान हो, दलित हो, पिछड़ा हो, आदिवासी हो, अल्पसंख्यक समाज हो, कौन ऐसा है जो मोदी जी की आरती उतारने के लिए तैयार है? और मैं तो चुनौती के साथ कह रहा हूं कि मोदी जी को अगर जरा भ्रम हो तो एक बार जरा ताली और थाली बजवा के दिखवा दे, सारा भ्रम टूट जाएगा, आरएसएस का भी और BJP का भी, मोदी जी का भी।
वो परिस्थितियां अब रह नहीं गई। इस बात को मैं बराबर कहता था कि जो लोग ये सोचते हैं कि इस देश के लोग मोदी के जुमले में फंस गए हैं और वो बेवकूफ हैं, नहीं, देश के लोग बेवकूफ नहीं। सच में उन्होंने अपने भले के लिए मोदी जी को चुना। अच्छे दिन के बाद 2 करोड़ रोजगार, देश के लोग साधारण हैं, भोले भाले हैं, लेकिन बेवकूफ नहीं है। उन्होंने विश्वास कर लिया था मोदी जी में, लेकिन जिस तरीके से उनका विश्वास दरका है, जो उनका सपना टूटा है, बच्चों की उनकी शिक्षा छीनी गई है, कोरोना में जिस तरह से लोग मर रहे थे, हाँक दिए गए थे जानवरों की तरह, राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद चिल्लाने वाले पूरा चीन को लद्दाख में घुसाए हुए थे और कह रहे थे कि ना कोई घुसा है ना कोई घुसा हुआ है। फिर चीन कैसे वापस गया? राजनाथ सिंह क्यों बोल रहे थे? जो विश्वगुरु और हिंदुत्व की बात करते हैं, अमेरिका जाते हैं तो उनको बुद्ध याद आने लगते हैं। ये जो छद्म है पूरे आरएसएस की राजनीति का, BJP नरेंद्र मोदी की राजनीति का, वो अब बेपर्दा हो चुका है। आरएसएस अपना बचने के मूड में था, जितना मैंने समझा लोकसभा चुनाव के पहले से आरएसएस ने Rahul Gandhi को भांप लिया था। भारत जोड़ो यात्रा से तारीफ शुरू हो गई थी, लेकिन गांधी परिवार का और कांग्रेस का नेहरू जी के बाद ये पहला शख्स है जिसने आरएसएस को ठीक ढंग से समझा और ट्रीटमेंट भी सोचा। बख्शने के मूड में नहीं है Rahul Gandhi. इसीलिए हर भाषण में उनके मोदी जी के दोस्तों के साथ साथ आरएसएस भी होती है। जो खतरा कभी नेहरू जी महसूस करते थे वो यहां तक चला आया, उसको Rahul Gandhi ने पकड़ लिया। और अब जिस तरह से वो लोगों के बीच में है, Rahul Gandhi चांदी के चम्मच लेकर के पैदा हुए और वो शहजादे हैं, औकात बता दी Rahul Gandhi ने कि राजनीति करते कैसे हैं, राजनीति होती क्या है, लोगों के बिना राजनीति संभव नहीं है। और फिर वो रामचेत मोची से होते हुए मिथुन जो रायबरेली का वो नाई है वहां तक, और वो तो हम देख ही रहे हैं लगातार। आप एक एक जिक्र करेंगे घटनाओं का जहां Rahul Gandhi गए हैं, Rahul Gandhi जिस तरह से मिल रहे हैं, वो पूरा जो स्वप्न लोक था नरेंद्र मोदी का उसको ब्रेक कर दिया है। आज की हकीकत यही है।
कि आज लोग Rahul Gandhi को सुन ही नहीं रहे हैं, उन पर भरोसा कर रहे हैं, उन्हें मालूम है। और Rahul Gandhi की खूबी यह है कि कई बार वो उस कमी को भी महसूस करते हैं और गलती भी स्वीकार करते हैं। तो जो सर्वसाधारण व्यक्ति है वो अपने आप को पा रहा है Rahul Gandhi के इर्द गिर्द कि ये शख्स है जो मानता है कि हाँ गलती होती है इंसान से। अब मोदी जी तो नॉन बायोलॉजिकल हैं, उनसे तो कोई गलती होती नहीं। ये जो परिस्थितियां हैं आज की, उसमें अब मोदी जी के लिए सिवाय रिटायरमेंट के और एक अच्छी विदाई हो, महाराष्ट्र वो जीतना चाहते हैं, आर्थिक राजधानी है। झारखंड में तो हमें लगता है कि अब अभी योगी जी ही बेड़ा गर्क कर देंगे। जो आपने शुरू में ट्वीट दिखाया था महिषासुर की, वो बात कर रहे हैं, और झारखंड में असुर नाम का पूरा एक आदिवासी समुदाय है। अब पता नहीं ये योगी जी को पता है कि नहीं पता है। तो हमें लगता है कि योगी जी ऐसे ही बोलते रहे, वो बेड़ा गर्क कर देंगे झारखंड में, मोदी जी का वहां साफ कर देंगे। इधर Amit Shah जिस ताव के साथ गए थे महाराष्ट्र, और उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं से कहा कि वो सब ठीक है, पहले समझ लीजिए चुनाव हम ऐसे ही लड़ेंगे और शिवसेना और अजित पवार के साथ ही लड़ेंगे। वहां BJP वालों ने छोड़ दिया कि जब इनके साथ ही भुगतना है तो छोड़ दे फिर हम। खैर आज Amit Shah ने शायद संभाला है कि हम अगले चुनावों में अकेले आएंगे, लेकिन अभी तो मजबूरी है। तो अब आप कैसे करेंगे?
जी
वहां छक्के पर छक्का चल रहा है, वहां हर बॉल पर 4 है या 6 है। अभी Rahul Gandhi को जाने तो दीजिए। भारत जोड़ो यात्रा में वो पहला स्टेट था जहां पर Rahul Gandhi की लोकप्रियता बहुत तेजी से बढ़ी थी। सबसे ज्यादा लोकप्रियता महाराष्ट्र में सबसे पहले हुई थी, वो साउथ में और ज्यादा होगी, लेकिन चूंकि ये राज्य ऐसा था ना जो बीच में पड़ता है बिंद के क्षेत्र में, नॉर्थ और साउथ को मिलाता है, तो यहां भक्ति की परंपरा थोड़ी ज्यादा है। यहां Rahul Gandhi सबसे पहले लोकप्रियता में आगे निकले थे और अब नॉर्थ इंडिया को जीत लिया। और मैं समझता हूं ना कि भक्तों का नशा उतरा है, और ये नशा अच्छा है जो उतरा है। बेचारे बेरोजगार हैं, रोज तो गाली खा रहे हैं, तो क्या करेंगे। अब वो वही अंकल जी टाइप के लोग बचे, अब उनको उनके पास कुछ काम धाम है नहीं, सुबह शाम क्या करें बेचारे। उनके अलावा बाकी सब की हरारत दूर हो गई है।
और अब लोग इंतजार कर रहे हैं एक नई सुबह का, जिसमें रोजगार भी हो, किसानों को भी एमएसपी मिले, जिसमें बच्चों का भविष्य दिखाई दे रहा हो। अब तो यहां मैं तो यूनिवर्सिटी में हूं, कोई बच्चा ये नहीं कहता कि हमको नौकरी मिलेगी। पूरे क्लास में मैंने पूछा एक दिन तो पूरा यही किया कि देखें बच्चे क्या सोचते हैं, किसी ने नहीं कहा कि नौकरी मिलेगी। इतना नाउम्मीदी पैदा कर दी है इस निजाम ने। और इसीलिए दाएं बाएं करके मैं देख रहा हूं कि लोग भले ही उस पूरे खेमे से आते हों, लेकिन अब धीरे दबी जबान से तो नाम लेने ही लगे हैं Rahul Gandhi. मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं जो खांटी भक्त हैं, वो भी अब कहने लगे हैं। तो इसलिए नया सूरज तो अब जल्दी ही उगने वाला है पूरे भारतीय राजनीति के पटल पर।
बिल्कुल, नया सूरज भारतीय राजनीति के पटल पर उगने वाला है, ये बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं। लास्ट जरा प्रशांत टंडन जी आपके पास आना चाहता हूँ, जो लास्ट सेंटेंस है यहीं से जरा, क्योंकि मौसम की बात आप भी बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, करते भी रहे हैं। मौसम पिछले साल से बदल रहा है और इस बार तो ठंड भी बहुत पड़ने वाली है, ऐसी खबर आ रही है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट से। और क्या कुछ होने जा रहा है दिसंबर में प्रशांत जी?
देखिए राजीव जी, हरियाणा से पूरा तस्वीर जो है वो बदल जाएगी और अब धीमे धीमे लोग और अपनी राय जो है वो बना रहे हैं। अब लोगों को समझ में आ रहा है कि ये हिंदू मुसलमान नफरत, भाषणों में जुमले, ये नहीं चलेंगे। आपको डिलीवरी देनी होगी सरकार के नाम पे, गवर्नेंस दिखानी होगी। मोदी साहब के साथ या मोदी साहब के जैसे और जो दूसरे मुख्यमंत्री हैं, चाहे वो हेमंत बिस्वा शर्मा हो, चाहे दूसरे और इधर उधर के मुख्यमंत्री हो, इन लोगों के साथ समस्या क्या है राजीव जी कि इनको गवर्नेंस आती नहीं है या ये करना नहीं चाहते, और मुझे लगता है कि आती ही नहीं है। ये उसी में उलझे रहते हैं कि किस तरीके से नफरत फैलाओ, किस तरीके से Rahul Gandhi को का कोई वीडियो निकाल के उसका आलू सोना बनाओ, इसमें वक्त जाया करते हैं। और काम बेसिकली जो सेंट्रल लेवल पे होता है वो अडानी अंबानी के लिए ही होता है। तो बेसिकली मॉडल यही है कि लोगों को उलझा के रखो, समाज में नफरत फैलाते रहो, लोग सोशल मीडिया पे आके एक दूसरे पत्थर फेंकते रहे और सरकार की नीतियाँ, सरकार के संसाधन वो जो है अपने मित्रों को आप डाइवर्ट करते रहे। ये पूरा खेल अब लोग समझ रहे हैं। देखिए, किसान बहुत होशियार होता है, और किसान बहुत सारे लोगों से बहुत स्मार्ट होता है, लोगों को ये मालूम नहीं है। राजीव जी, कल हम लोग एक बासमती धान के खेत में थे और वहाँ मैं बता रहा था किस तरीके से कि यूरोप के कंट्रीज ने जो है वो पेस्टिसाइड रेसिड्यू का लेवल कम कर दिया। वहाँ किसानों को मालूम था ये।
जी।
तो किसान जिन नीतियों को हम इकोनॉमिक टाइम्स में पढ़ते हैं 2 दिन बाद या पिंक अखबारों में, किसान तो जब अपना सामान लेके मंडी में जाता है उसको नीति समझ में आ जाती है उसी वक्त। तो किसान को सब समझ में आता है कि खाद में क्या हो रहा है, बीज में क्या हो रहा है, ज़मीन की खरीद फरोख्त में क्या हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें किसान को समझ में आती हैं, इसलिए आप किसान को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। शहरी मिडिल क्लास व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में आ जाएगा, वो पार्कों में खड़ा होके व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के बातें सुनाएगा, लेकिन किसान इस झांसे में नहीं आता है। किसान अगर इस झांसे में आ गया होता या किसान डर गया होता तो नरेंद्र मोदी को कृषि बिल वापस नहीं लेने पड़ते, टीवी में आके ये नहीं कहना पड़ता कि इस तपस्या में कमी रह गई। हरियाणा क्योंकि कृषि प्रधान देश है, इसलिए हरियाणा ने इनकी गर्दन पकड़ ली कि यहाँ पे ये नहीं चलने देंगे। और जो सामाजिक एकता में जो खलल पैदा किया था उसको भी उन लोगों ने अपने स्तर से जो है दूर कर लिया। यहाँ के बाद की यात्रा बड़ी इम्पोर्टेंट है कि पानीपत की हार के बाद साम्राज्य में बिखराव शुरू होगा। वो बड़ा दिलचस्प होगा देखना कि किस तरीके से जो है ये इतिहास दोहराएगा। और हरियाणा की हार के बाद महाराष्ट्र, झारखंड और जो अभी रविकांत जी कह रहे थे कि ब्रांड मोदी, ब्रांड मोदी तो 2024 को जून के महीने में ही जो है 4 जून को ही दिखा दिया गया कि ब्रांड मोदी क्या है। उसमें अब आखिरी कील जो है वो हरियाणा लगा के भेजेगा, यानी जो उसकी जो पैकेजिंग है वो वहाँ से होगी और वहाँ के बाद वो डिलीवरी महाराष्ट्र में और झारखंड में कैसी होती है ब्रांड मोदी की, वो हम लोग देखेंगे।
बिल्कुल।
तो यहाँ से एक नई राजनीति शुरू होगी। अब इसी के बाद आप देखिएगा कि BJP के प्रेसिडेंट की बात भी आएगी, तमाम सारी बातें अब आना शुरू होंगी यहाँ से। और दो इनके बड़े इंपॉर्टेंट एलाई गठबंधन के, तीन बल्कि चुनाव आयोग, ईडी और गोदी मीडिया, इन तीनों पे भी आंच आएगी अब, अलग अलग जगह से आएगी। और इन तीनों को भी अब देखिए, supreme court से कहीं राहत मिल जाए, कहीं से राहत मिल जाए आपको, कोर्ट से राहत मिल जाए, लेकिन जनता की अदालत में अगर आपके खिलाफ फैसला आता है तो फिर उसकी राहत कहीं से नहीं मिलती।
हरियाणा वाले ऐसे पैकेजिंग अच्छी करते हैं, ये आप सही कह रहे हैं, वो पैकेजिंग करके भेजेंगे, पैकेजिंग अच्छी करते हैं, देश का नाम रोशन करते हैं, अच्छा अच्छा काम करते हैं, मेडल लेके आते हैं। किसान भी हैं तो वहाँ से निकलते हैं तो यहाँ किसानों ने जो 13 महीने का आंदोलन किसानों का हुआ था उसमें हरियाणा के किसानों की भी बड़ी भूमिका थी। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के काफ़ी किसान थे, उन किसानों के बीच हम लगातार रहे गए और वहाँ से हमने कई सारे रोज़ शाम को शो किए, वो आप लोगों ने देखा। बहुत पहले पुरानी बात हो गई लेकिन अभी भी याद है। तो पैकेजिंग की बात जो कर रहे थे प्रशांत टंडन जी, बिल्कुल सही। और यहाँ से जो दिशा है वो महाराष्ट्र की है और झारखंड की है, और झारखंड और महाराष्ट्र ये क्या उससे पहले ही पैक हो गया है क्या? जिस ढंग से नरेंद्र मोदी और उनकी टीम ने हथियार डाल दिए यहाँ पे हरियाणा में, क्या यहाँ से अब उनके लिए महाराष्ट्र और झारखंड बहुत मुश्किल होने जा रहा है? रिजल्ट अभी सामने नहीं आया है। हम बात जो कर रहे हैं ज़मीन पर जो देख कर आ रहे हैं वही बात कर रहे हैं। रिजल्ट का इंतज़ार रहेगा और चुनाव आयोग से भी उम्मीद है कि जो वो कहता है उसी पे टिका रहेगा, यानी कि गड़बड़ियां नहीं होने देगा चुनाव आयोग। ये सब समझते हुए, जानते हुए हम ये बात बड़े मतलब उसके साथ कह रहे हैं, संजीदगी के साथ कह रहे हैं कि रिजल्ट नरेंद्र मोदी की पार्टी के पक्ष में दिखाई नहीं दे रहे हैं दोनों राज्यों के। और ऐसे में अब महाराष्ट्र का चुनाव और झारखंड का चुनाव कितना मुश्किल होने जा रहे हैं ये दोनों चुनाव आने वाले समय में। डॉक्टर राकेश पाठक जी।
राजीव जी देखिए, महाराष्ट्र के चुनाव का तो श्री गणेश Rahul Gandhi ने कर दिया है। वे कल जा रहे हैं छत्रपति शाहू जी महाराज के नगर में कोल्हापुर। अभी आप ट्विटर पर देखेंगे तो कोल्हापुर में पुलिस की गाड़ियां, सुरक्षा इंतजाम, लीडर ऑफ अपोजिशन है Rahul Gandhi, वो सब रिहर्सल वहां शुरू हो गई। औपचारिक रूप से तो रविकांत जी ने बिल्कुल ठीक कहा कि Rahul Gandhi ने जब अपनी पदयात्रा यात्रा शुरू की थी तो महाराष्ट्र में जो उनको प्रतिसाद मिला था, जिस तरह से लाखों लोगों की भीड़ जुटी थी उनके लिए पूरे रास्ते में, कायदे से महाराष्ट्र के चुनाव का आगाज Rahul Gandhi ने और कांग्रेस पार्टी ने तभी कर दिया।
आमतौर पर लोग कहा करते थे, जो हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, कि Rahul Gandhi चुनाव के बाद विदेश चले जाते हैं, ये सब गोदी मीडिया और वो भोंपू मीडिया के लोग कहते रहे। लेकिन अब तो Rahul Gandhi एक दिन एक मिनट भी सांस नहीं ले रहे, वे भारतीय जनता पार्टी को भी सांस नहीं लेने देते। कल के बाद महाराष्ट्र का चुनाव अब अपनी तेजी पर आ जाएगा। हरियाणा और जम्मू कश्मीर के नतीजे 8 को आएंगे, तब तक महाराष्ट्र और झारखंड की तैयारियां भी तेज हो जाएंगी। अब Rahul Gandhi के सामने नरेंद्र मोदी, भारतीय जनता पार्टी और महाराष्ट्र में उनकी जो जुगलबंदी वाली पार्टियां हैं, वे कितना टिक पाएंगी, इसके आसार अभी से दिखना शुरू हो गए। Amit Shah ने जो बयानबाजी की, अकेले चुनाव लड़ने की बात कही, फिर उसको फैले हुए रायते को समेटने की कोशिश की, उसके मुकाबले जो महाविकास अघाड़ी है, उद्धव ठाकरे, शरद पवार और कांग्रेस, ये तीनों लोग जिस तरह से अब तक एकजुट दिख रहे हैं, कोई कारण नहीं है कि चुनाव आते आते इनमें कोई भेद हो। BJP के गठबंधन में हो सकता है अजित पवार, एकनाथ शिंदे के संगी साथी हो सकता है छोड़कर इधर उधर हो। आप कल्पना कर सकते हैं कि जिस महाराष्ट्र में तोड़ फोड़ करके भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाई, किस तरह तड़के 5 बजे एक बार देवेंद्र फडणवीस को शपथ दिलाई गई, उसके बाद अब शिवसेना को उद्धव ठाकरे वाली पार्टी को तोड़कर सरकार बनी और चल रही। कायदे से तो supreme court की तमाम टिप्पणियों के बाद इस सरकार को एक मिनट भी सत्ता में रहने का नैतिक अधिकार नहीं था, लेकिन वो सरकार चलती रही। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो भी ठीक हुआ। supreme court के आदेश पर ये सरकार जाती, ये इनके प्रकारेण उद्धव ठाकरे या कांग्रेस के साथ मिलकर महाविकास अघाड़ी सरकार बनाती, उससे बेहतर ये होगा कि जनादेश लेकर भी सरकार में आए। इसके आसार अभी से दिखना शुरू हो गए। तो नरेंद्र मोदी जिस तरह हरियाणा से 3 दिन पहले रणछोड़दास बने हैं, महाराष्ट्र में भी वैसा ही होगा क्या? ये सवाल अभी से पूछना थोड़ी जल्दबाजी है, लेकिन महाराष्ट्र उनके लिए वाटरलू साबित हो सकता है। हरियाणा के नतीजे, जम्मू कश्मीर के नतीजे आने के बाद हरियाणा में वे किन, महाराष्ट्र में वे किन मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे, ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। क्योंकि अगर हरियाणा में आरक्षण के नाम पर फैलाया गया झूठ कि कांग्रेस और Rahul Gandhi आरक्षण खत्म करना चाहते हैं, फिर जलेबी जैसे मुद्दे, इससे वे कुछ सबक सीखकर महाराष्ट्र जाते हैं या नहीं जाते हैं, इसकी भी परीक्षा 8 तारीख के बाद हो जाएगी।
जी राहुल राजीव जी।
जी बिल्कुल, 8 तारीख के बाद बहुत कुछ होना। जी बिल्कुल, जलेबी और जलेबी पे अभी से थोड़ी देर बाद डॉक्टर राकेश पाठक जी का वीडियो जरूर देखिएगा और बहुत महत्वपूर्ण इसी जलेबी की कहानी डॉक्टर राकेश पाठक जी की जुबानी जरूर देखिए और उन लोगों को जरूर देखना चाहिए जो लगातार जलेबी की फैक्ट्री को लेकर बहुत सारी बातें लिख रहे हैं। उलझे रहिए, उलझे रहिए जलेबी की तरह। जरा समीर आत्मज मिश्र जी आपके पास आना चाहता हूं और आपसे भी समझूं, क्या लगता है आपको अब बहुत कुछ महाराष्ट्र में है और हम लोग भी बहुत उतावले हो रहे हैं, उत्सुकता हमारी भी बढ़ रही है महाराष्ट्र की तरफ बढ़ने की। हरियाणा और जम्मू कश्मीर के जो चुनाव हम लोगों ने देखे और जिसका कवरेज आप लोगों ने दोस्तों देखा dblive पे, उससे और भी बेहतर कवरेज आप महाराष्ट्र और झारखंड का देखेंगे आने वाले समय में। और हमारी भी तैयारियां पूरी हो रही हैं। और लेकिन क्या नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी की तैयारियां उसी कदर चल रही हैं, या यहाँ पहले से ही एक मायूस चिंता की स्थिति और वैसे में आरएसएस और BJP के बीच का जो द्वंद्व है वो उन सब के बीच महाराष्ट्र के चुनाव में कूदना जाना कितना मुश्किल हो सकता है BJP के लिए, ये एक बड़ा सवाल है। कई बार इस सवाल का जवाब आप लोगों के जरिए पूछ चुका हूं, जान चुका हूं, लेकिन फिर भी फिर से आना चाहता हूं आपके पास। समीर जी, कैसे देखा जाए महाराष्ट्र?
महाराष्ट्र में जब दिखाई तो सबसे पहले पड़ रहा है। देखिए, जब 2000 ये लोकसभा चुनाव के परिणाम आए हैं तो जिन दो राज्यों में सबसे ज्यादा हलचल हुई उनमें एक उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र।
बिल्कुल।
दोनों राज्यों में BJP को, एनडीए गठबंधन को जो बहुत कम सीटें मिली, भारतीय जनता पार्टी को भी कम सीटें मिली, और दोनों ही जगहों पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर इस बात का दबाव बढ़ने लगा कि ये सारी जिम्मेदारी उन्हीं की है। और सीधे तौर पर महाराष्ट्र में तो कह दिया, देवेंद्र फडणवीस ने भी कह दिया है और नेताओं ने भी कि ये तो अजीत पवार को जिस तरह से हमने लिया उसकी वजह से ये हार हुई। तो कहने का मतलब कि एनडीए गठबंधन के भीतर जो उथल पुथल दिखाई पड़ रही है तभी से, अभी नहीं शुरुआत है, ये तो लगातार बढ़ रही है, लेकिन लोकसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद से ही शुरू हो चुका है। वो उस स्थिति में उससे ये आकलन किया जा सकता है कि वहां भी क्या होने वाला है। वही स्थिति हरियाणा में दिखाई पड़ी। हालांकि ये विधानसभा चुनाव से पहले ही, लोकसभा चुनाव से भी पहले ये स्थिति यहाँ पर गठबंधन के जो सहयोगी हुआ करते थे पहले भारतीय जनता पार्टी के, बाद में भारतीय जनता पार्टी सुपरसीड करके और उनको एक तरह से समाप्त ही कर दिया उन क्षेत्रीय पार्टियों को। Amit Shah ये कह रहे हैं कि अभी तो हम के साथ में चुनाव लड़ रहे हैं, 2029 में अकेले लड़ेंगे, यानी उन्होंने अपने गठबंधन के सहयोगियों का भविष्य पहले ही तय कर दिया महाराष्ट्र में भी। यद्यपि ये सही है, सभी को पता है कि क्या होना है भविष्य, लेकिन अब सीधे तौर पर कह भी दे रहे हैं कि 2024 में तो हम साथ में रह रहे हैं, फिर हमको अकेले ही लड़ना है, यानी फिर ये लड़ने लायक रहेंगे ही नहीं, अस्तित्व ही नहीं रहेगा, सीधे मतलब ये है।
इन पर इस और दूसरी ओर जो एकनाथ शिंदे है वो कह रहे हैं कि हमारा स्ट्राइक रेट बढ़िया था लोकसभा चुनाव में, तो हम सीटें ज्यादा लेंगे। तो ये सारी चीजें ये बता रही हैं कि एनडीए गठबंधन किधर जा रहा है। और अब जिस तरह से इंडिया गठबंधन को हम देख रहे हैं लोकसभा चुनाव से लेकर और अभी तक की स्थिति में, तो मजबूत स्थिति में तो दिखाई ही पड़ रहा है। दूसरी बात यह है कि जो अभी 10 साल का एक दौर रहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, और ये कहा जाता था कि बिल्कुल जो वो कह रहे हैं वही हो रहा है, जो चीजें हैं, और Rahul Gandhi को लेकर जिस तरह से पूरा निगेटिव कैंपेनिंग की गई, तो होता क्या है कि जब पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व, और याद से नहीं ये सदियों से चला रहा है, चाहे वो साम्राज्य रहे हो बड़े बड़े, चाहे इतिहास में और भी जगह देखें, कि केंद्रीय नेतृत्व अगर मजबूत है तो फिर सब उसके कब्जे में रहेंगे, और जहां केंद्रीय नेतृत्व कमजोर हुआ तो फिर धीरे धीरे जो क्षेत्रीय क्षत्रप है, चाहे वो पहले साम्राज्यों में हुआ करते थे, चाहे फिर अब पार्टियों में होने लगे, वो फिर बिखरना शुरू कर देते हैं और आंख दिखाना शुरू कर देते हैं। 10 साल तक तो केंद्र में पूर्ण बहुमत की सरकार मोदी जी चला रहे थे, तो जाहिर सी बात, और उनका तरीका भी इस तरह का था कि कोई बोल नहीं पाता था, चूंकि किसी भी जांच एजेंसी का को पीछे लगा देते थे, और भी बहुत सारे उनके पास तौर तरीके थे, तो कोई नहीं बोल रहा था। लेकिन अब आंख सभी लोग दिखा रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी अनुशासित रही है, हमेशा से रहा है, तो उन लोगों को अटल बिहारी वाजपेयी और आडवाणी जी का दौर याद करना चाहिए, किस तरह से कल्याण सिंह ने आंख दिखाई थी, किस तरह से शंकर सिंह बाघेला ने। तो जब केंद्रीय नेतृत्व कमजोर रहता है तो चाहे कांग्रेस पार्टी का रहा हो, यहां भी हम लोगों ने देखा, और अब जब उधर मजबूती बढ़ रही है तो वो सारे नेता, ये भी हम लोग कई बार चर्चा कर चुके हैं कि जितने आते कांग्रेस छोड़ के BJP में जाते दिख रहे हैं, ये ही सबसे पहले छोड़ करके फिर कांग्रेस की ओर आएंगे। अब ये तो कांग्रेस को तय करना है कि किस स्तर पे छोड़ के जाने वालों को ले रही है। तो लब्बोलुआब ये इन सारी चीजों का कि महाराष्ट्र में तो स्थितियां हरियाणा से भी ज्यादा प्रतिकूल दिखाई पड़ रही हैं अब तक की, क्योंकि एनडीए गठबंधन कमजोर है। एनडीए गठबंधन के घटक दलों में अब ये लग रहा है कि हम BJP के साथ चुनाव लड़कर सही कर सकते हैं कि अकेले कर सकते हैं, या फिर अपने गठबंधन को बदल सकते हैं। और दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी अकेले चुनाव लड़ने की स्थिति में और गठबंधन के साथ लड़ने की स्थिति में, दोनों ही स्थितियों में अपने को कमजोर पा रही है, कमजोर दिख भी रही है हर तरह से। तो ये स्थितियां वहां भी अभी चुनाव की घोषणा से पहले चाहे कितना भी वहां दौरा कर लें, घोषणाएं कर दें झारखंड और महाराष्ट्र में, खास तौर पर महाराष्ट्र में तो BJP की स्थिति और एनडीए की भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं दिखाई पड़ रही है, हरियाणा से भी ज्यादा खराब दिख रही है, क्योंकि वहां इंडिया गठबंधन मुकाबले में बहुत ज्यादा मजबूती के साथ खड़ा हुआ है।
जी, महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन बहुत मजबूती के साथ है और उसका रिजल्ट आप लोगों ने देख लिया। लोकसभा चुनाव 2024 जो अभी रिजल्ट आए उसमें, और उसके बाद से वहां की परिस्थितियां और ख़राब होती हुई नजर आ रही हैं। शिंदे गुट अलग खींचतान कर रहा है तो इधर अजीत पवार का गुट जो एनसीपी अजीत पवार, वो अलग खींचतान में लगा हुआ है। इन सब के बीच BJP आखिर जाए तो कहाँ जाए। Amit Shah कहते हैं कि अगली बार हम अकेले चुनाव लड़ेंगे। इन सब के बीच उधर उसी महाराष्ट्र में आरएसएस का मुख्यालय भी है नागपुर में, और नागपुर से भी बहुत कुछ खबरें, बहुत सारी खबरें आ रही हैं और जिसको लेकर शुरुआत में हम चर्चा कर चुके हैं। नरेंद्र मोदी और आरएसएस के बीच भी खींचतान की खबरें आ रही हैं, इसलिए क्योंकि BJP को अध्यक्ष नहीं मिल रहा है। लेकिन 10 साल में बहुत कुछ बदल चुका है। लेकिन 10 साल के इस बदलाव के बीच क्या नरेंद्र मोदी बदले हैं या वो वही हैं जैसे पहले थे? और उनके भक्तगण भी क्या वैसे ही हैं जो आलू को सोना बनाने का जिक्र करते करते आज जलेबी की फैक्ट्री तक आ गए हैं, लेकिन बदला कुछ नहीं है, उनका काम भी नहीं बदला है। और सबसे बड़ी बात कि पैसे यानी महंगाई इतनी बढ़ गई, उनकी कीमत 2 रुपए थी, 2 रुपए पे ही रह गए हैं। चलिए खैर, ये उनकी चिंता भी हम कर लेते हैं, इसलिए क्योंकि वो भी हमारे ही साथी हैं, वो भी इसी देश के नागरिक हैं, भाई बंधु हैं, भटके हुए हैं, इसलिए उनकी चिंता करता हूं। थोड़ा सा अपनी कीमत बढ़ा लो और थोड़ा सा पढ़ लिख लो, बुद्धि रहे तो बेहतर होता है। आखिर आपकी जीत बुद्धि के दम पे ही होती है। जीत हार जो ये पॉलिटिकल जीत हार है, उनका टूल बन के क्या करोगे आप, कोई फायदा नहीं है। चलिए, ये सलाह है। हम थोड़ा पढ़े लिखे हैं, हम भी पढ़े लिखे हैं, वो हमसे कम पढ़े लिखे हैं, ये दावे के साथ कह रहा हूँ, इसलिए थोड़ा उनसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और जितने हमारे साथी हैं वो सब उनसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, इसलिए भी बात कहता हूँ कि थोड़ा सा पढ़ लिख लें, बेहतर होगा। वरना आप तो जान ही रहे हैं कि आपकी हालत कैसी कर दी गई है। आपके नेताओं के बच्चे अमेरिका और इंग्लैंड में पढ़ते हैं, आप यहाँ 2 रुपए की नौकरी कर रहे हैं। यहीं से समझ लीजिए कि आपका काम क्या, आपको किस स्तर पे पहुंचा दिया गया है। भक्ति इस भाव से मत कीजिए जहां पे आपको बिल्कुल जो अंधा भक्त कहा जाए, जो आप बन चुके हैं। अंधा वर्ड जानते हैं, बहुत दुखदाई वर्ड है ये, क्योंकि इससे आप दुनिया को देखना छोड़ देते हैं। इसलिए इस वर्ड का इस्तेमाल मैं नहीं करना चाहता, लेकिन फिर भी करना पड़ता है क्योंकि आप लोग उसी राह पे जा चुके हैं। संभल जाइए, सुधर जाइए, बेहतर होगा आपकी ज़िंदगी के लिए। और last comment, closing comment, Amalendu Upadhyay ji, क्या देखते हैं यहाँ से आप जब भक्ति भाव के साथ हम उधर महाराष्ट्र चलते हैं तो?
राजीव जी, वैसे भी महाराष्ट्र में तो अंधश्रद्धा उन्मूलन कानून लागू है, तो वहाँ तो वैसे भी इस बार लगता है कि वो अंधश्रद्धा जो है उसका निपटारा हो जाएगा। और अभी तक जो सूचनाएं मिल रही हैं, अभी तक की जो परिस्थितियां, उसमें साफ तौर पर दिखाई पड़ रहा है कि महाराष्ट्र भारतीय जनता पार्टी के लिए ठीक उसी तरीके से वाटरलू साबित होने जा रहा है जिस तरीके से लोकसभा चुनाव हुआ। आपको याद होगा राजीव जी कि हम लोगों ने जब लोकसभा चुनाव की हम लोग लगातार समीक्षा कर रहे थे, चल रहा था, उस समय भी हमने कहा था कि उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र दो राज्य अकेले भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर करने के लिए काफी है। और देखा आपने कि राजीव जी, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र ने भारतीय जनता पार्टी को 303 से 240 पे लाके पटक दिया। तो वही परिस्थितियां इस समय महाराष्ट्र में भी हैं। महाराष्ट्र में जो जा रहे हैं बार बार Amit Shah जी और मोदी जी सब जा रहे हैं, एक तो देखिए कि जो महाराष्ट्र में मोदी जाते हैं Amit Shah जी, तो जाके कुछ बोल के आते हैं और नया विवाद एक कुछ खड़ा कराते हैं, जो कि फिर समेटना भारतीय जनता पार्टी के लिए ही मुश्किल हो जाता है। दूसरा, ये जो विधानसभा का चुनाव है राजीव जी, ये महाराष्ट्र की BJP और नरेंद्र मोदी और Amit Shah की BJP, इसके बीच में भी संघर्ष को काफी ज्यादा और चौड़ा कर देगा। और महाराष्ट्र चुनाव के बाद एक साफ लकीरें जो है, यानी कहिए कि वो तलवारें खिंची हुई आपको नरेंद्र मोदी और BJP, Amit Shah की BJP और रेस्ट ऑफ BJP जो है उसके बीच आपको तनी हुई दिखाई पड़ेंगी, ये अभी से समझा जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत महत्वपूर्ण बात आप रख रहे हैं। और यहाँ से आज जब इस कार्यक्रम को हम समेटने जा रहे हैं, समाप्त करने जा रहे हैं, तब तक आपको यही बता दूं कि हरियाणा का चुनाव का प्रचार जो है वो समाप्त हो चुका है, यानी चुनावी शोर खत्म। और खत्म होते होते Rahul Gandhi ने BJP को बहुत बड़ा झटका दे दिया। झटका है अशोक तंवर का वापस आना पार्टी में, यानी कांग्रेस पार्टी में वापसी उनकी, ये बहुत बड़ा झटका है। रात को नींद आएगी कि नहीं आएगी नरेंद्र मोदी को, ये वो जाने, लेकिन इतनी उम्मीद हम कर सकते हैं कि ये एक जोरदार झटका है और जोरदार झटके पे नींद लोगों को नहीं आती है। ऐसे भी 18 घंटे काम करते हैं मोदी जी। लेकिन दूसरी महत्वपूर्ण बात कि यहां से आगे के चुनाव किस दिशा में जा रहे हैं, और उससे पहले 5 तारीख यानी परसों वोटिंग है हरियाणा में। अगर आप हरियाणा से इस कार्यक्रम को देख रहे हैं तो वोट डालने ज़रूर जाइए और बड़ी संख्या में जाइए, जैसे उधर जम्मू कश्मीर के लोग गए थे वैसे ही निकलिए, खूब थोक के भाव में जिसको बोलते हैं, जाइए वोट डालिए। और उसके बाद 8 तारीख का इंतजार कीजिए। लेकिन 5 तारीख की शाम 5 बजे से हम आपके बीच लेकर आएंगे एग्जिट पोल, उसका इंतजार भी कीजिए। एग्जिट पोल एग्जैक्ट पोल में बदलेगा 8 तारीख को, उससे पहले 2 दिन मजे लीजिएगा एग्जिट पोल देखकर, क्योंकि हमारा ही नहीं कई और लोगों के होंगे, 400 पार वाले भी होंगे शायद, देखते हैं। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। अमलेंदु जी आपका, डॉक्टर राकेश पाठक जी आपका, प्रशांत टंडन जी, प्रोफेसर रविकांत जी और समीर आत्मज मिश्र जी, आप सबका बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। आप तमाम साथी जो हमारे साथ बने हुए हैं, आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। राजेंद्र बंसोड़े साहब हैं हमारे साथ, लिख रहे हैं कि Rajiv sir DB live channel main stream channel से भी बहुत बढ़िया है, गुड नाइट। आपको भी राजेंद्र बंसोड़े साहब बहुत बहुत शुक्रिया, बेंगलुरु से आप हमारे साथ जुड़ते हैं। सही शाहिद नईम साहब हैं, अंधभक्त खुद भटके हुए हैं लेकिन दुनिया को रास्ता दिखाने का दावा करते हैं। असलम चिश्ती जी लिख रहे हैं, dblive channel की चर्चा को ध्यान से सुना, अच्छा लगा, ये खबर जानकर यकीन हो गया अशोक तंवर कांग्रेस में शामिल हो गए हैं और हरियाणा में कांग्रेस जीत पक्की नजर आ रही है। रिद्धि कपूर जी कह रही हैं very well said Rajiv ji, good night and team DB live panelist के सनत टुडे वाज।